पाप से दूर हो गया। भगवान की इच्छा पूरी करने के लिए जीना। द्वारा लिखित। अर्ल डैंक्स। परिचय। अपने पहले पत्र में पतरस ने घोषणा की कि यीशु ने हमारे पापों को अपने शरीर पर ले लिया ताकि हम पाप करना बंद कर सकें और धार्मिकता के लिए जी सकें। इसके बाद उन्होंने ये कहा कि कुछ लोगों ने पाप करना बंद कर दिया है। वो आप ही हमारे पापों को अपनी देह पर लिए हुए पेड़ पर चढ़ गया कि हम पाप करना छोड़कर धर्म के लिए जीवन व्यतीत करें। पहला पतरस अध्याय दो पद्य चौबीस। इसलिए क्योंकि मसीह ने शरीर में दुख उठाया, तुम भी उसी प्रकार की सोच अपनाओ, क्योंकि जिस किसी ने शरीर में दुख उठाया है, उसने पाप करना बंद कर दिया है, ताकि शेष समय शरीर में भ्रष्ट मानवीय अभिलाषाओं के लिए नहीं, परंतु जीवित रह सके। भगवान की इच्छा। पहला पतरस अध्याय चार पद्य एक और दो। पतरस का कहना है कि ऐसे लोग थे जो पाप करना बंद कर चुके थे। इसके अलावा वो बताता है कि वे कैसे ऐसे लोग बन गए जो पाप करना बंद कर चुके थे। उन्होंने शरीर में कष्ट उठाया। वो हमें इस बात की भी झलक देता है कि ऐसे लोग कैसे रहते थे। अब वे भ्रष्ट इच्छाओं से नियंत्रित नहीं होते, बल्कि भगवान की इच्छा से नियंत्रित होते हैं। पाप से मुक्ति की वास्तविक संभावना उन लोगों के लिए बहुत रुचिकर होनी चाहिए जो यीशु से प्रेम करो। यूहन्ना अध्याय चौदह पद्य पंद्रह, इक्कीस, तेईस और चौबीस। परमेश्वर की इच्छा द्वारा नियंत्रित होने का प्रयास करें। पहला पतरस अध्याय चार पद्य एक और दो। धार्मिकता के लिए जीने का प्रयास करें। पहला पतरस अध्याय दो पद्य चौबीस। पाप से मुक्त होने का प्रयास करें। आध्यात्मिक विकास और फल की तलाश करें जो पाप से मुक्त होने के साथ आता है। अनंत जीवन की खोज करो। मैथ्यू अध्याय पांच पद्य उनतीस और तीस, अध्याय अठारह पद्य आठ और नौ और मरकुस अध्याय नौ पद्य चौवालीस से सैंतालीस। परमेश्वर के साथ संगति और मिलन की तलाश करें। यूहन्ना अध्याय चौदह पद्य पंद्रह, इक्कीस और तेईस। शैतान लोगों को पाप से मुड़ने से रोकने की कोशिश करता है। वो इतिहास के सबसे बड़े धोखे में से एक के माध्यम से यीशु और हमसे उनके बलिदान के परिणामों को लूटना चाहता है। लोगों को यह विश्वास दिलाना कि पाप से बचना असंभव है। शैतान के धोखे पर विजय पाने के लिए हमें कुछ सहायता की आवश्यकता है, परमेश्वर का कवच और उसकी सत्य की आत्मा। परमेश्वर ने अपना कवच हमारे लिए उपलब्ध कराया है ताकि हम शैतान और उसके धोखे पर विजय पाने के लिए आवश्यक शक्ति से सुसज्जित हो सकें। प्रभु के साथ अपने मिलन और उसकी अथाह शक्ति की परिपूर्णता के माध्यम से शक्ति की क्षमता से सुसज्जित रहें। परमेश्वर के सारे हथियार बांध लो कि तुम शैतान की युक्तियों के सामने खड़े रह सको, क्योंकि हम मांस और रक्त के विरुद्ध नहीं, बल्कि शासकों के विरुद्ध, अधिकारियों के विरुद्ध, इस वर्तमान अंधकार पर लौकिक शक्तियों के विरुद्ध, स्वर्गीय स्थानों में बुराई की आध्यात्मिक शक्तियों के विरुद्ध कुश्ती लड़ते हैं।
इसलिए परमेश्वर के सारे हथियार बाँध लो कि तुम बुरे दिन में सामना कर सको और सब कुछ करके स्थिर रह सको। इसलिए सत्य की पेटी बांधकर और धर्म की झिल्म पहनकर और अपने पांवों में मेल के सुसमाचार की पक्की जूतियाँ पहनकर खड़े रहो। सभी परिस्थितियों में विश्वास की ढाल उठाओ, जिससे तुम दुष्ट के सभी जलते हुए तीरों को बुझा सकते हो, और उद्धार का टोप और आत्मा की तलवार, जो परमेश्वर का वचन है, ले लो और हर समय आत्मा में प्रार्थना और विनती के साथ प्रार्थना करते रहो। उसके लिए सब पवित्र लोगों के लिए विनती करते हुए पूरी दृढ़ता के साथ जागते रहो। इफिसियों अध्याय छह पद्य दस से अठारह। इसलिए पॉल के माध्यम से दिए गए परमेश्वर के निर्देशों का पालन करते हुए हमने परमेश्वर के कवच पहन लिए। पिता, हम आपके कवच के लिए यीशु के नाम पर आपको धन्यवाद देते हैं और हम आपके कवच को पहनते हैं सत्य की बेल्ट, धार्मिकता, शांति का सुसमाचार, विश्वास, मोक्ष और आपकी आत्मा की तलवार। परमेश्वर ने सत्य की आत्मा को भी हमें सभी सत्य में मार्गदर्शन करने के लिए भेजा है। हमें पाप से कैसे दूर रहें, इस सत्य में मार्गदर्शन करने के लिए। जब सत्य का आत्मा आएगा तो वो तुम्हें सब सत्य का मार्ग बताएगा। यूहन्ना अध्याय सोलह पद्य तेरह। यदि हम भगवान से पूछें तो वो हमें सभी सत्य का मार्गदर्शन करने के लिए सत्य की आत्मा भेजेगा। पिता, हम यीशु के नाम पर आपको धन्यवाद देते हैं कि आपने हमें सभी सत्य में मार्गदर्शन करने के लिए अपनी सत्य की आत्मा को भेजा। हम प्रार्थना करते हैं कि आप अपनी सत्य की आत्मा को हमें सभी सत्य में मार्गदर्शन करने और हमें आने वाली चीजें दिखाने के लिए भेजें। हमें सभी आध्यात्मिक ज्ञान और समझ में अपनी इच्छा के ज्ञान से भरें ताकि हम आपके योग्य जीवन जी सकें, आपको पूरी तरह प्रसन्न कर सकें और हर अच्छे काम में फल दे सकें। पिता, हम प्रार्थना करते हैं कि आप अपनी सत्य की आत्मा को विशेष रूप से पाप से मुक्ति के बारे में सभी सत्यों में हमारा मार्गदर्शन करने के लिए भेजें, जिसमें यह भी शामिल है कि क्या ये संभव है और यदि यह है तो ऐसा कैसे करना है। मेरी पहली पुस्तक, पवित्र आत्मा हमें सत्य की ओर मार्गदर्शन करने के लिए जो कार्य करता है, सत्य की आत्मा के कार्य को कवर करती है, वो हमारा मार्गदर्शन कैसे करता है और हम उसे कैसे सुनते हैं। ये सत्य को समझने के लिए हमारी अपनी समझ पर निर्भर होने के बजाय आत्मा के मार्गदर्शन का पालन करने की नींव रखता है। इस पुस्तक में सत्य को समझने के लिए उस आधार की अत्यधिक अनुशंसा की जाती है। पवित्र आत्मा हमें सत्य की ओर मार्गदर्शन करने के लिए जो कार्य करता है, द्वारा प्रदान की गई नींव के बिना इस पुस्तक को पढ़ने से इस पुस्तक की सच्चाई को त्रुटि के रूप में अस्वीकार करने और त्रुटि और धोखे को सत्य के रूप में स्वीकार करने के जोखिम में काफी वृद्धि होती है। अध्याय एक पाप और मनुष्य। यदि हमें पाप से बचना है तो ये जानना उपयोगी होगा कि पाप कैसे काम करता है ताकि हम इसका विरोध करते हुए अपने जीवन को व्यवस्थित कर सकें। जेम्स ने हमें शुरुआत दी।
परंतु प्रत्येक व्यक्ति अपनी ही अभिलाषा से खिंचकर और फंसकर परीक्षा में पड़ता है। फिर अभिलाषा गर्भवती होकर पाप को जनती है और पाप जब बढ़ जाता है तो मृत्यु को उत्पन्न करता है। जेम्स अध्याय एक पद्य चौदह और पंद्रह। प्रत्येक व्यक्ति को उस व्यक्ति की भ्रष्ट इच्छाओं से मेल खाने वाले चारे से लुभाया जाता है। बाइबल हमें प्रलोभन के दो विवरण देती है जो हमें प्रक्रिया को अधिक स्पष्ट और अधिक संपूर्ण रूप से देखने में मदद करते हैं, आदम और हव्वा का मामला और यीशु का मामला। आदम और हव्वा को शैतान ने परीक्षा दी और पाप किया। क्या उनकी भ्रष्ट इच्छाएँ थीं? यदि हाँ, तो उन्हें कहाँ से मिला? क्या वे भ्रष्ट इच्छाओं के साथ बनाए गए थे? ऐसा लगता नहीं है कि परमेश्वर ने आदम और हव्वा को भ्रष्ट इच्छाओं के साथ बनाया है। ये और भी अधिक संभावना नहीं है कि उसने ऐसा किया और उनकी रचना को बहुत अच्छा कहा। उत्पत्ति अध्याय एक पद्य इकतीस। यदि वे भ्रष्ट इच्छाओं के साथ नहीं बनाए गए थे, तो वे कहाँ से आए थे? इससे पहले कि हम इसका उत्तर देने का प्रयास करें, आइए यीशु के प्रलोभन को देखें। यीशु शैतान द्वारा परीक्षा में था और पाप नहीं किया। क्या यीशु की भ्रष्ट इच्छाएँ थीं? ये हम जवाब दे सकते हैं, नहीं। तब यीशु को लुभाया गया था, लेकिन भ्रष्ट इच्छाओं से मेल खाने वाले चारा के साथ नहीं। अब बाइबल हमें बताती है कि हमारी ही तरह यीशु की भी हर तरह से परीक्षा हुई, फिर भी वो पाप से रहित था। हमारे पास ऐसा महायाजक नहीं है जो हमारी कमजोरियों के प्रति सहानुभूति रखने में असमर्थ हो, बल्कि ऐसा है जो हर मामले में हमारी तरह ही प्रलोभित हुआ है, फिर भी बिना पाप के। इब्रानियों अध्याय चार पद्य पंद्रह। तो आदम और हव्वा का प्रलोभन और यीशु का प्रलोभन एक ही तरीके के थे, उन्हें पाप करने के प्रयास में एक ही शक्ति और प्रक्रिया का उपयोग किया गया था। प्रलोभन आदम और हव्वा को पाप करवाने में सफल रहा, परंतु यीशु को पाप करवाने में असफल रहा। जेम्स के पास वापस जाने से हमें समझने में मदद मिलती है। जब भ्रष्ट इच्छा गर्भ धारण करती है तो वो पाप को सामने लाती है। पाप भ्रष्ट इच्छा से उत्पन्न होता है और भ्रष्ट इच्छा किसी व्यक्ति के हृदय में बोए गए बीज और गर्भधारण का परिणाम है। इसलिए प्रलोभन दो अलग अलग तरीकों से काम करता है। पहले तरीके में प्रलोभन भ्रष्ट इच्छा की कल्पना करने के प्रयास में किसी व्यक्ति के हृदय में बीज बोना है। दूसरे में प्रलोभन उस भ्रष्ट इच्छा की संतुष्टि प्रदान करता है जिसकी कल्पना की गई है। आदम और हव्वा और यीशु की परीक्षा पहले तरीके के प्रलोभन कार्यों के अनुसार की गई थी। शैतान ने उनके दिलों में बीज बोने और उस बीज से भ्रष्ट इच्छा पैदा करने की कोशिश की। यीशु ने बीज को अस्वीकार कर दिया और कोई भ्रष्ट इच्छा उत्पन्न नहीं हुई। आदम और हव्वा बीज को अस्वीकार करने में असफल रहे और उनमें भ्रष्ट इच्छा उत्पन्न हुई। आदम और हव्वा ने भ्रष्ट इच्छा को गर्भधारण की अनुमति दी और इससे पाप उत्पन्न हुआ। भ्रष्ट इच्छाएँ पाप को जन्म देती हैं। पाप से मुक्ति के लिए व्यक्ति को इन भ्रष्ट इच्छाओं पर काबू पाना होगा और उन्हें दोबारा गर्भधारण करने से रोकना होगा। पतरस कहता है कि जो लोग पाप करना छोड़ देते थे, उन्होंने ऐसा किया।
जिसने भी शरीर में कष्ट सहा है, उसने पाप करना बंद कर दिया है, ताकि वो शेष समय शरीर में भ्रष्ट मानवीय इच्छाओं के लिए नहीं, बल्कि परमेश्वर की इच्छा के लिए जी सके। पहला पतरस अध्याय चार पद्य एक और दो। अध्याय दो शरीर और आत्मा। जब आदम और हव्वा शैतान के प्रलोभन को अस्वीकार करने में विफल रहे, तो भ्रष्ट इच्छा को उनके अस्तित्व में ले लिया गया और पाप और मृत्यु को सामने लाना शुरू कर दिया। उनके होने की प्रकृति बदल गई और वे पाप उत्पादक पापी बन गए। उनके होने का ये हिस्सा उनके बच्चों को दिया गया था। भ्रष्ट इच्छा जब गर्भवती होती है तो पाप को जन्म देती है, और पाप जब विकसित हो जाता है तो मृत्यु को जन्म देता है। जेम्स अध्याय एक पद्य पंद्रह। एक व्यक्ति, एडम की अवज्ञा के माध्यम से मानव जाति का समूह पापी बना, बनाया गया। रोमियो अध्याय पांच पद्य उन्नीस। इसलिए सभी लोगों के अस्तित्व का एक हिस्सा, जो उनके माता पिता से विरासत में मिला है, पाप को जन्म देता है। पाप से मुक्ति के लिए व्यक्ति को अपने अस्तित्व के उस हिस्से से निपटना होगा जो पाप को जन्म देता है। हमारे अस्तित्व का कौन सा भाग पाप उत्पन्न करता है? यीशु ने हमें उत्तर प्रकट किया। यीशु कहते हैं कि केवल हृदय ही पाप उत्पन्न कर सकता है। जो कुछ बाहर से मनुष्य के भीतर जाता है, वो उसे अशुद्ध नहीं कर सकता, क्योंकि वो उसके हृदय में प्रवेश नहीं करता। मरकुस अध्याय सात पद्य अठारह और उन्नीस। मनुष्य के होने का एकमात्र हिस्सा जो उसे पाप करने का कारण बनता है, वो है उसका हृदय। भीतर से मनुष्य के हृदय से बुरे विचार, यौन अनैतिकता, चोरी, हत्या, व्यभिचार, लालच, दुष्टता, छल, कामुकता, ईर्ष्या, बदनामी, घमंड, मूर्खता आती है। ये सभी बुरी चीजें भीतर से आती हैं और वे एक व्यक्ति को अशुद्ध करती हैं। मरकुस अध्याय सात पद्य इक्कीस से तेईस। जो मुंह से निकलता है वो हृदय से निकलता है और यह मनुष्य को अशुद्ध करता है। क्योंकि बुरे विचार, हत्या, परस्त्रीगमन, व्यभिचार, चोरी, झूठी गवाही, निंदा मन ही से निकलते हैं। ये ही हैं जो मनुष्य को अशुद्ध करते हैं। मैथ्यू अध्याय पंद्रह पद्य अठारह से बीस। अच्छा व्यक्ति अपने दिल के अच्छे खजाने से अच्छा पैदा करता है और बुरा व्यक्ति अपने बुरे खजाने से बुराई पैदा करता है। लूका अध्याय छह पद्य पैंतालीस। जब हम देखते हैं कि बाइबल हमारे हृदय के बारे में क्या कहती है, तो हम देखते हैं कि यह उस शारीरिक अंग के बारे में बात नहीं कर रहा है जो हमारे रक्त को पंप करता है। यह हमारे अस्तित्व के अंतरतम भाग के बारे में बात कर रहा है। परमेश्वर का वचन जीवित और सक्रिय है, किसी भी दोधारी तलवार से भी तेज है, आत्मा और आत्मा को जोड़ों और मज्जा को विभाजित करके छेदता है और हृदय के विचारों और इरादों को पहचानता है। इब्रानियों अध्याय चार पद्य बारह। जो मुंह से निकलता है वो हृदय से निकलता है और यह मनुष्य को अशुद्ध करता है। क्योंकि बुरे विचार, हत्या, परस्त्रीगमन, व्यभिचार, चोरी, झूठी गवाही, निंदा मन ही से निकलते हैं। मैथ्यू अध्याय पंद्रह पद्य अठारह और उन्नीस।
जब कोई राज्य का वचन सुनता है और नहीं समझता, तो दुष्ट आकर जो कुछ उसके मन में बोया गया है उसे छीन ले जाता है। मत्ती अध्याय तेरह पद्य उन्नीस। संसार की चिंता, धन का धोखा और अन्य वस्तुओं की अभिलाषाएँ, जहाँ वचन बोया गया था हृदय में प्रवेश करके वचन को दबा देती हैं और वो निष्फल सिद्ध होता है। मरकुस अध्याय चार पद्य उन्नीस। हम अपने हृदय से विश्वास करते हैं। रोमियो अध्याय दस पद्य दस। कुछ लोग अपने मन में संदेह करते हैं। मरकुस अध्याय ग्यारह पद्य तेईस। हमारे मुँह से जो निकलता है वो उस शारीरिक अंग से नहीं निकलता जो हमारे रक्त को पंप करता है। विचार और इरादे, विश्वास और संदेह हमारे शारीरिक हृदय से नहीं आते हैं। शरीर। पुराने नियम में शरीर अनुवादित शब्द बसर शब्द से आया है। नए नियम में यह मुख्य रूप से सार्क शब्द से आया है। पुराने और नए नियम दोनों में शरीर शब्द का प्रयोग कई अलग अलग अर्थों के साथ किया गया है। हमें इस संदर्भ को देखना चाहिए कि अर्थ निर्धारित करने के लिए इसका उपयोग कैसे किया जाता है। इसका उपयोग योएल अध्याय दो पद्य अट्ठाईस, प्रेरितों अध्याय दो पद्य सत्रह, यशायाह अध्याय छियासठ पद्य तेईस और उत्पत्ति अध्याय छह पद्य बारह में मानव जाति के लिए किया गया है। इसका उपयोग उत्पत्ति अध्याय छह पद्य सत्रह में सभी जीवित प्राणियों के लिए किया गया है। उत्पत्ति अध्याय सैंतीस पद्य सत्ताईस और रोमियो अध्याय ग्यारह पद्य चौदह में इसका अर्थ परिजन के लिए किया गया है। रोमियो अध्याय चार पद्य एक में इसका अर्थ है वंशावली या वंशावली। उत्पत्ति अध्याय दो पद्य इक्कीस और लूका अध्याय चौबीस पद्य उनतालीस में इसका अर्थ मांस है। उत्पत्ति अध्याय नौ पद्य चार और प्रकाशित वाक्य अध्याय उन्नीस पद्य अठारह में इसका अर्थ है शरीर। नए नियम में शरीर शब्द का उपयोग करने का एक तरीका शरीर की तुलना आत्मा से करना है। ये प्रयोग शरीर शब्द के अन्य प्रयोगों की तुलना में थोड़ा अधिक जटिल है। हमें इस बात पर ध्यान देने की जरूरत है कि इसका उपयोग कैसे किया जाता है और शरीर क्या है। इसे सही ढंग से समझने के लिए अपनी समझ पर निर्भर नहीं रहना चाहिए। ये परमेश्वर से प्रार्थना करने का एक अच्छा स्थान है कि वो हमें शरीर और आत्मा के सत्य में मार्गदर्शन करने के लिए अपनी सत्य आत्मा को भेजे। पिता यीशु के नाम पर मैं आपसे शरीर और आत्मा की सच्चाई में मार्गदर्शन करने के लिए अपनी सत्य की आत्मा भेजने के लिए कहता हूँ। यहाँ न्यू टेस्टामेंट से कुछ उदाहरण दिए गए हैं। शरीर की इच्छाएँ आत्मा की इच्छाओं के विरुद्ध हैं। गलातियों अध्याय पांच पद्य सत्रह। तुम अपने अपराधों और पापों में मरे हुए थे, जैसे तुम उस समय जीवित रहते थे जब तुम इस संसार और आकाश के राज्य के हाकिम अर्थात उस आत्मा के मार्गों पर चलते थे जो अब भी अवज्ञाकारियों में काम करता है। हम सब भी एक समय में उनके बीच रहते थे, अपने शरीर की इच्छाओं को संतुष्ट करते थे और उसकी इच्छा और विचारों का पालन करते थे। इफिसियों अध्याय दो पद्य एक से तीन। प्रियो, मैं तुम परदेशियों और निर्वासितों के समान आग्रह करता हूँ कि तुम शरीर की उन अभिलाषाओं से दूर रहो जो तुम्हारी आत्मा के विरुद्ध युद्ध करती हैं। पहला पतरस अध्याय दो पद्य ग्यारह।
विचारों और इच्छाओं का श्रेय शरीर को दिया जाता है। हालाँकि इनका श्रेय हृदय को भी दिया जाता है। शरीर के कार्य हैं। शरीर के कार्य स्पष्ट हैं: यौन अनैतिकता, अशुद्धता, कामुकता, मूर्ति पूजा, जादू टोना, शत्रुता, कलह, ईर्ष्या, क्रोध, प्रतिद्वंद्विता, मतभेद, विभाजन, ईर्ष्या, शराबीपन, तांडव और इस तरह की चीजें। गलातियों अध्याय पाँच पद्य उन्नीस से इक्कीस। यीशु ऐसे कार्यों का श्रेय हृदय को देते हैं और कहते हैं कि केवल हृदय ही पाप उत्पन्न करता है। जो मुँह से निकलता है वो हृदय से निकलता है और यह मनुष्य को अशुद्ध करता है। क्योंकि बुरे विचार, हत्या, परस्त्रीगमन, व्यभिचार, चोरी, झूठी गवाही, निंदा मन ही से निकलते हैं। मैथ्यू अध्याय पंद्रह पद्य अठारह और उन्नीस। भीतर से, मनुष्य के हृदय से बुरे विचार, यौन अनैतिकता, चोरी, हत्या, व्यभिचार, लालच, दुष्टता, छल, कामुकता, ईर्ष्या, बदनामी, घमंड, मूर्खता आती है। ये सभी बुरी चीजें भीतर से आती हैं और वे एक व्यक्ति को अशुद्ध करती हैं। मरकुस अध्याय सात पद्य इक्कीस से तेईस। जब नया नियम भ्रष्ट इच्छाओं, भ्रष्ट कार्यों और पाप के संबंध में शरीर शब्द का उपयोग करता है और आत्मा की तुलना में इसका उपयोग मनुष्य के हृदय के उस हिस्से को संदर्भित करने के लिए किया जाता है जिसने शैतान के भ्रष्ट बीज को अपने अस्तित्व में ले लिया है। यह एक दुष्ट व्यक्ति के हृदय का दुष्ट खजाना है। ये हृदय का वो भाग है जहाँ भ्रष्ट वृक्ष भ्रष्ट फल लाते हैं। आत्मा। मूल न्यू टेस्टामेंट ग्रीक को अनसेल में लिखा गया था सभी बड़े अक्षरों में। अनुवादकों ने संदर्भ का उपयोग यह निर्धारित करने के लिए किया कि कब कुछ शब्द जैसे आत्मा को शीर्षक के रूप में बड़े अक्षरों में लिखा जाना चाहिए या नहीं। शरीर और आत्मा के बीच कई तुलनाओं में ये तुलना परमेश्वर की आत्मा के बजाय मनुष्य की आत्मा पर अधिक सटीक बैठती है, क्योंकि शरीर की अभिलाषाएँ आत्मा के विरुद्ध हैं और आत्मा की अभिलाषाएँ शरीर के विरोध में हैं, क्योंकि ये एक दूसरे के विरोधी हैं। गलातियों अध्याय पाँच पद्य सत्रह। आत्मा का फल प्रेम, आनंद, शांति, धैर्य, दया, भलाई, विश्वासयोग्यता, नम्रता, आत्मसंयम है। गलातियों अध्याय पाँच पद्य बाईस। आत्मा का कुछ फल हृदय से जुड़ा हुआ है। हृदय में दया, दया, नम्रता, नम्रता और धैर्य धारण करो। कुलुस्सियों अध्याय तीन पद्य बारह। शरीर के विपरीत आत्मा मनुष्य के हृदय का वो भाग है जिसने शैतान के भ्रष्ट बीज को अपने अस्तित्व में स्वीकार नहीं किया है। इसने परमेश्वर के वचन को अपने अस्तित्व में स्वीकार कर लिया है। यह एक अच्छे आदमी के दिल का अच्छा खजाना है। यह हृदय का वो भाग है जहाँ अच्छे पेड़ अच्छे फल लाते हैं। अध्याय तीन शरीर में पीड़ित। जैसा कि पहले अध्यायों में वर्णित है, शैतान ने आदम और हव्वा को प्रलोभित किया।
वे प्रलोभन को अस्वीकार करने में विफल रहे और भ्रष्ट इच्छाओं को अपने अस्तित्व में स्वीकार कर लिया, जहाँ से पाप उत्पन्न होने लगा। यीशु हमें बताते हैं कि हृदय हमारे अस्तित्व का वो भाग है जो पाप को जन्म देता है और भ्रष्ट इच्छाएँ हमारे हृदय में पाई जाती हैं। बाइबल शरीर शब्द का उपयोग हमारे हृदय के उस हिस्से को संदर्भित करने के लिए करती है जिसमें भ्रष्ट इच्छाएँ होती हैं। देह भ्रष्ट इच्छा, भ्रष्ट वृक्ष, हृदय है। आत्मा भगवान की इच्छा अच्छा वृक्ष, हृदय है। आत्मा हमारे हृदय का वो भाग है जहाँ हमने भगवान के अविनाशी बीज को स्वीकार किया है और अपने अस्तित्व में लिया है। हम जानते हैं कि जिन लोगों ने शरीर में कष्ट उठाया है, उन्होंने पाप करना बंद कर दिया है। हम ये भी जानते हैं कि वे अब भ्रष्ट इच्छाओं से नियंत्रित होकर अपना जीवन नहीं जीते हैं, बल्कि भगवान की इच्छा पूरी करने के लिए जीते हैं। भ्रष्ट इच्छा वाले हृदय शरीर की भ्रष्ट इच्छाएँ हमें पाप करने का कारण बनती हैं। जैसे एक सेब के पेड़ में जीवन की प्रकृति उसे सेब लाने के लिए प्रेरित करती है, भ्रष्ट इच्छाओं में। जीवन की प्रकृति उन्हें हमारे अंदर और हमारे माध्यम से पाप लाने के लिए प्रेरित करती है। लेकिन यीशु हमें बताते हैं कि पाप और उसे जन्म देने वाली भ्रष्ट इच्छाओं से कैसे निपटें। यदि तेरी दाहिनी आँख तुझे पाप कराती है तो उसे निकालकर फेंक दे, क्योंकि तुम्हारा सारा शरीर नरक में डाल दिए जाने से यह भला है कि तुम अपने एक अंग को खो दो। और यदि तेरा दाहिना हाथ तुझसे पाप कराए तो उसे काटकर फेंक दे, क्योंकि तुम्हारा सारा शरीर नरक में जाने से अच्छा है कि तुम अपने अंगों में से एक को खो दो। मत्ती अध्याय पाँच पद्य उनतीस और तीस। भ्रष्ट इच्छाएँ पाप को जन्म देती हैं। जेम्स अध्याय एक पद्य पंद्रह। यीशु हमें आदेश देते हैं कि हम उन्हें अपने अस्तित्व से हटा दें ताकि हम नरक में न फेंके जाएँ। हम इसे कैसे करते हैं? हम अपने हृदय से भ्रष्ट इच्छाओं, भ्रष्ट वृक्षों को कैसे हटाएँ? यीशु हमें फिर से रास्ता दिखाते हैं। यदि आप में राई के दाने के बराबर भी विश्वास है तो आप इस गूलर के पेड़ से कह सकते हैं, उखड़ जाओ और समुद्र में लगाओ और वो आपकी बात मानेगा। लूका अध्याय सत्रह पद्य छह। यीशु भूनिर्माण के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। वो भगवान के राज्य और हमारे अस्तित्व के स्वभाव को बदलने के बारे में बात कर रहा है। यदि हम वही करें जो यीशु हमें करने के लिए कहते हैं तो क्या होगा? यदि हम अपने भीतर की भ्रष्ट इच्छाओं को जड़ से उखाड़कर समुद्र में फेंकने का आदेश दें तो क्या होगा? वे जाएँगे। वे अब हमारे बीच नहीं रहेंगे। हम अब उनके द्वारा नियंत्रित होकर अपना जीवन नहीं जिएँगे, वे चले गए हैं। वे अब हमारे भीतर हमें पाप करने के लिए प्रेरित नहीं कर रहे हैं, जो हमारे अस्तित्व से पाप को जन्म देता है, उसे हटाकर हम पाप से दूर हो जाते हैं। जो लोग मसीह यीशु के हैं, उन्होंने शरीर को उसके स्नेह और इच्छाओं सहित क्रूस पर चढ़ा दिया है। गलातियों अध्याय पाँच पद्य चौबीस।
भ्रष्ट इच्छाओं को दूर करना। लेकिन रुकिए, इसमें कितना समय लगेगा? मेरी कितनी भ्रष्ट इच्छाएँ हैं? मुझे कैसे पता चलेगा कि मुझे वे सभी मिल गए हैं कि मैंने एक भी नहीं छोड़ा है? यदि हम भ्रष्ट इच्छाओं की जाँच करें तो हम देखते हैं कि उन सभी में एक समान तत्व है, मैं क्या चाहता हूँ। व्यक्तिगत भ्रष्ट इच्छाएँ भ्रष्ट वृक्ष की अनगिनत शाखाओं की तरह हैं। वे सभी मैं क्या चाहता हूँ कि सामान्य जड़ साझा करते हैं। प्रत्येक शाखा को काटना आवश्यक नहीं है। यदि हम भ्रष्ट वृक्ष की जड़ पर कुल्हाड़ी चलाएँगे तो सभी शाखाएँ हटा दी जाएँगी। जो मैं पाना चाहता हूँ। मुझे क्या करने का मन है? मैं क्या उपभोग करना चाहता हूँ? मुझे क्या बनना है? मैं जो चाहता हूँ कि दूसरे मेरे बारे में सोचें। मैं अपना जीवन खुद को खुश करने के लिए जीना चाहता हूँ, अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए अपने कदमों को निर्देशित और व्यवस्थित करना चाहता हूँ। मैं अपना जीवन अपनी समझ के अनुसार जीना चाहता हूँ। मैं अपने लिए यह निर्धारित करना चाहता हूँ कि वास्तविक, सच्चा अच्छा क्या है, क्या इच्छा करें, क्या विश्वास करें। इसलिए यदि हम अपनी सभी, मैं जो चाहता हूँ, इच्छाओं को हर उस चीज़ को जो हम चाहते हैं, अपने अस्तित्व से हटा दें, हम सभी भ्रष्ट इच्छाओं को दूर कर देंगे, हम किसी को भी नहीं चूकेंगे। हमें ये कल्पना नहीं करनी चाहिए कि हमें अपनी ताकत और क्षमता से अपनी सभी इच्छाओं को त्याग देना चाहिए या कर भी सकते हैं। हमें भगवान पर भरोसा करना चाहिए, भगवान से प्रेम करना चाहिए और पाप से घृणा करनी चाहिए। ये और हमारी सभी इच्छाओं को दूर करने की इच्छा और शक्ति हमारे अंदर काम कर रहे परमेश्वर के वचन की शक्ति से आती है। आत्मा के लिए बोना। यह उन भ्रष्ट इच्छाओं को दूर करने के लिए पर्याप्त नहीं है जो हमें पाप करने के लिए प्रेरित करती हैं। जो लोग पाप करना बंद कर देते हैं, वे अब पाप से नियंत्रित नहीं रहते, उन्होंने अपने अस्तित्व के भ्रष्ट हिस्से को हटा दिया है। लेकिन वे भगवान की इच्छा पूरी करने के लिए भी जीते हैं। वो अवश्य जोड़ा जाना चाहिए। हमें अपने अस्तित्व में वो जोड़ना चाहिए जो हमें पाप करने से रोकता है और हमें इच्छा करने और भगवान की इच्छा पूरी करने के लिए प्रेरित करता है। भगवान आप में कार्य कर रहा है, आपको उसकी इच्छा पूरी करने की इच्छा और शक्ति दे रहा है। फिलिप्पियों अध्याय दो पद्य तेरह। जिस तरह हमने शैतान के शब्द के बीज को स्वीकार किया और इसे अपने अस्तित्व का हिस्सा बनाया, उसी तरह अब हमें परमेश्वर के शब्द के अविनाशी बीज को भी स्वीकार करना चाहिए और इसे अपने अस्तित्व का हिस्सा बनाना चाहिए। हमें परमेश्वर के वचन को अपने हृदय में बोना चाहिए। भगवान की इच्छा पूरी करने की इच्छा और शक्ति उत्पन्न करने के लिए भगवान के वचन को हमारे हृदय में प्रचुर मात्रा में रहना चाहिए। यहाँ कुछ प्रमुख चीजें हैं जिन्हें हमें अपने अस्तित्व का हिस्सा बनाने के लिए परमेश्वर के वचन की आवश्यकता है। प्रभु का भय। नीतिवचन अध्याय आठ पद्य तेरह भय प्रभु बुराई से नफरत करने के लिए है।
प्यार निस्वार्थ है, मुझे क्या चाहिए, भ्रष्ट इच्छाओं के विपरीत। भरोसा रखें। हमें भगवान पर भरोसा करना चाहिए कि वो हमारा भरण पोषण करेगा। प्रभेद। हमें सत्य और त्रुटि, अच्छाई और बुराई, प्रलोभन और पाप को पहचानना चाहिए। उसकी दिव्य शक्ति ने हमें उसके बारे में हमारे ज्ञान के माध्यम से वो सब कुछ दिया है जो हमें एक धार्मिक जीवन के लिए चाहिए, जिसने हमें अपनी महिमा और भलाई के द्वारा बुलाया है। इनके माध्यम से उसने हमें अपने बहुत महान और अनमोल वादे दिए हैं, ताकि उनके माध्यम से आप बुरी इच्छाओं के कारण दुनिया में होने वाले भ्रष्टाचार से बचकर दिव्य प्रकृति में भाग ले सकें। इसी कारण तुम सब प्रकार का यत्न करके अपने विश्वास पर सद्गुण और सद्गुण पर समझ और समझ पर संयम और संयम पर धीरज और धीरज पर भक्ति और भक्ति पर भाईचारे की प्रीति और भाईचारे की प्रीति पर प्रेम बढ़ाते जाओ। क्योंकि यदि आप में ये गुण बढ़ती मात्रा में है तो वे आपको हमारे प्रभु यीशु मसीह के ज्ञान में अप्रभावी और अनुत्पादक होने से बचाएँगे। परंतु जिसके पास ये नहीं है वो निकट दृष्टि वाला और अंधा है, और यह भूल गया है कि वे अपने पिछले पापों से शुद्ध हो गए हैं। इसलिए मेरे भाइयों और बहनों, अपनी नियुक्ति और चुनाव की पुष्टि करने के लिए हर संभव प्रयास करें, क्योंकि यदि तुम ये काम करोगे तो कभी ठोकर न खाओगे। दूसरा पतरस अध्याय एक पद्य तीन से दस।
चौथा अध्याय मापना कि क्या हमने पाप करना बंद कर दिया है।
हम कैसे मापें कि हमने पाप करना बंद कर दिया है या नहीं? हम कैसे मापें कि हमारे पास ऐसी भ्रष्ट इच्छाएँ हैं या नहीं जो हमें पाप करने के लिए प्रेरित करेंगी? हम किस साक्ष्य का उपयोग करते हैं? हम उस साक्ष्य की तुलना किस मानक से करते हैं? हमें पाप और उस चीज के साथ उसी तरह व्यवहार करना चाहिए जो हमें पाप करने के लिए प्रेरित करता है, जैसे कि हमें कैंसर हो गया हो। हम नियमित रूप से किसी भी ऐसे सबूत के लिए खुद की जांच करेंगे जो कैंसर जैसा दिखता हो या ऐसा कुछ हो जो इसका कारण बनता हो। हालाँकि हम केवल अपनी जांच पर निर्भर नहीं रहेंगे। हम ऐसे विशेषज्ञ के पास भी जाएँगे जो उन सबूतों को पहचानने में सक्षम है जिन्हें हम समझने में सक्षम नहीं हैं। उसी तरह से हमें पाप के सबूत के लिए अपने व्यवहार और अपनी इच्छाओं की जांच करनी चाहिए, या जो हमें पाप करने के लिए प्रेरित करेगी। हमें जो साक्ष्य मिलते हैं उनकी पुष्टि के लिए हमें भगवान के पास जाना चाहिए। हमें भी नियमित रूप से भगवान के पास जाना चाहिए और उनसे प्रार्थना करनी चाहिए कि जब वो हमारी जांच करते हैं तो वे क्या देखते हैं वो हमें बताएं। जैसे हमें नियमित शारीरिक परीक्षा देनी होती है, वैसे ही हमें भगवान के पास जाना चाहिए और नियमित आध्यात्मिक परीक्षा देनी चाहिए। जब हम भगवान से पूछते हैं तो हमें ईमानदारी से सुनने के लिए वफादार होना चाहिए। हमें सच सुनने की जरूरत है। यदि पाप है तो उसे नकारने से हमें कोई लाभ नहीं है।
जो अपने पापों को छिपा रखता है, वो सुफल नहीं होता, परंतु जो उन्हें मान लेता और त्याग देता है, छोड़ देता है, सदा के लिए बंद कर देता है, उस पर दया होती है। नीति वचन अध्याय 28 पद्य तेरह। पाप। यदि हमें यह समझना है कि हमने पाप किया है और यदि हमें पाप करना बंद करना है तो हमें पाप का एक ऐसा प्रतिनिधित्व करना होगा जो पर्याप्त रूप से सटीक और पूर्ण हो। रोमनों के चौदहवें अध्याय में पॉल चर्चा करता है कि विभिन्न लोगों को इस बात की अलग अलग समझ हो सकती है कि भगवान क्या अनुमोदन करता है। इस चर्चा में वो हमें सबसे अच्छा प्रतिनिधित्व देता है कि पाप क्या है। यदि आपको इस बारे में संदेह है कि आपको कुछ खाना चाहिए या नहीं तो यदि आप आगे बढ़ते हैं और ऐसा करते हैं तो आप पाप कर रहे हैं। जो भी चीज विश्वास पर आधारित नहीं है वो पाप है। रोमियो अध्याय चौदह पद्य तेईस। पॉल का कहना है कि पाप का अनिवार्य तत्व इस तरह से जी रहा है कि परमेश्वर की स्वीकृति की अवहेलना हो। एक व्यक्ति जो यथोचित रूप से निश्चित नहीं है कि भगवान किसी चीज को स्वीकार करता है, उदाहरण के लिए मांस खाना और ऐसा करता है जो भगवान को पसंद है, उसके प्रति सम्मान की कमी दर्शाता है। वो व्यक्ति स्वेच्छाचारी है, अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए जी रहा है और वो करने के लिए नहीं जी रहा है जो भगवान को मंजूर है। दो लोग बिल्कुल एक ही काम कर सकते हैं, एक भगवान जो स्वीकार करता है उसके प्रति समर्पण में और दूसरा समर्पण में नहीं। समर्पण करने वाले के लिए ये पाप नहीं है। जो समर्पण नहीं करता उसके लिए ये पाप है। एक व्यक्ति कुछ ऐसा कर सकता है जो भगवान को मंजूर हो, जैसे सबत के दिन बालें तोड़ना और उन्हें खाना। मैथ्यू अध्याय बारह पद्य एक और दो। लेकिन अगर वे ऐसा भगवान की इच्छा के प्रति समर्पण में नहीं करते हैं तो ये पाप है। परमेश्वर के अनुमोदन की परवाह किए बिना जो कुछ भी किया जाता है वो पाप है। ये स्व इच्छाधारी है और परमेश्वर के अधीन नहीं है। पाप हमारी भगवान के प्रति समर्पण की स्थिति पर निर्भर है। यदि हम परमेश्वर के प्रति समर्पित नहीं हैं तो हम पाप कर रहे हैं। भगवान हमें यह मापने में मदद करता है कि हम उसके प्रति समर्पित हैं या नहीं। वो हमें वही बताता है जो उसे मंजूर नहीं है। यदि हम इनमें से कोई भी कार्य कर रहे हैं तो हम भगवान के प्रति समर्पित नहीं हैं।
वो चीजें हैं।
जिन चीजों को न करने की उसने हमें आज्ञा दी है, जिन चीजों को उसने श्राप दिया है, जिन चीजों से वो नफरत करता है, ऐसी चीजें जो उसके लिए घृणित हों, जिन चीजों का वो विरोध करता है, जिन चीजों पर यीशु ने दुख सुनाया, जिन चीजों से यीशु ने अपने शिष्यों को बचने के लिए कहा था। यीशु ने जो बातें कही वे बुरी थी। वो हमें वे बातें भी बताता है जिन्हें वो स्वीकार करता है। यदि हम भगवान के प्रति समर्पित हैं तो हम वे चीजें करेंगे जो उसने हमें करने की आज्ञा दी है और कम से कम कुछ अन्य चीजें भी करेंगे।
जिन चीज़ों को करने की उसने हमें आज्ञा दी है। बातें वो आशीर्वाद दिया है। चीज़ें वो प्यार करता है। जिन चीज़ों से वो प्रसन्न होता है। वो जो बातें कहता है वो हमें अनंत जीवन पाने के लिए अवश्य करनी चाहिए। परमेश्वर ने अतीत में जो शब्द कहे थे, वे हमारी अधीनता की स्थिति को मापने में हमारी सहायता करते हैं और हमें उन शब्दों के प्रति समर्पित होने की आवश्यकता है। हमें उन शब्दों के प्रति भी समर्पण करने की आवश्यकता है जो वो आज अपनी आत्मा के द्वारा हमसे कहता है, जिसे उसने हमारा मार्गदर्शन करने के लिए भेजा है। आत्मा हमें जो करने के लिए कहता है, उसके प्रति समर्पित न होना या हमें न करने के लिए कहता है, उतना ही पाप है जितना कि परमेश्वर के लिखित वचन के प्रति समर्पण न करना। आज यदि तुम उसकी आवाज़ सुनो तो अपने हृदयों को विद्रोह की भांति कठोर मत करो। इब्रानियों अध्याय तीन पद्य चौदह। प्रलोभन। ऐसी चीज़ें हैं जो हमें पाप जैसी लगती हैं, लेकिन वे हैं नहीं। शैतान उनका उपयोग करके हमें यह विश्वास दिलाने की कोशिश करता है कि हमने पाप किया है और हमें पाप का विरोध करना और उस पर विजय पाने का प्रयास करना छोड़ देना चाहता है। इन झूठे पापों में आमतौर पर ऐसे विचार शामिल होते हैं जो पाप जैसे दिखते हैं। किसी व्यक्ति के दिल में व्यभिचारी इच्छाएँ व्यभिचार के विचार पैदा करेंगी। हम उन विचारों को सुनते हैं। जब शैतान किसी व्यक्ति को अपने दिल में व्यभिचारी इच्छा को स्वीकार करने के लिए प्रेरित करता है तो वे अपने विचारों में प्रलोभन भी सुनेंगे। ये प्रलोभन पाप नहीं है। हमें वैसा ही करना है जैसा यीशु ने तब किया था जब वो परीक्षा में था और प्रलोभन का विरोध करता था, विचार को अस्वीकार करना और इच्छा को स्वीकार नहीं करना। ध्यान दें, हमें अपने सपनों की सामग्री के साथ साथ उन विचारों के बारे में भी सतर्क रहना चाहिए जो हम जागते समय सुनते हैं। यीशु कहते हैं कि जब हम सोते हैं तो शैतान अपना बीज बोता है। मत्ती अध्याय तेरह पद्य पच्चीस। सपने हमारे हृदय की भ्रष्ट सामग्री को प्रकट कर सकते हैं, या उनमें किसी भ्रष्ट इच्छा को स्वीकार करने का प्रलोभन हो सकता है। हमारे बाहर से आने वाला प्रलोभन और हमारे हृदय से आने वाले भ्रष्ट विचार हमें बहुत हद तक एक जैसे लगते हैं। वे आध्यात्मिक मुद्दे हैं जिन्हें भगवान से यह पूछकर आध्यात्मिक रूप से समझा जाना चाहिए कि वो हमें इस सच्चाई में मार्गदर्शन दे कि क्या यह विचार प्रलोभन है या पाप है। पाप का प्रलोभन बिल्कुल संदेह करने के प्रलोभन की तरह काम करता है। हमारे हृदय से संदेहपूर्ण विचार आ सकते हैं, वे हमारी प्रार्थनाओं में बाधा डालेंगे। हम अपने विचारों में संदेह करने का प्रलोभन भी सुन सकते हैं। हमें लुभावने विचार को त्याग देना है और उसे अस्वीकार कर देना है, उसी तरह जैसे हमें पाप के प्रलोभन को अस्वीकार कर देना है। भ्रष्ट इच्छाएँ। हमारी अधीनता की स्थिति और समझदार प्रलोभन को मापने के अलावा, हमें ये समझने की ज़रूरत है कि क्या हमारे पास कोई भ्रष्ट इच्छाएँ हैं।
हमें अपनी इच्छा की रक्षा करने और केवल उन्हीं इच्छाओं को स्वीकार करने के बारे में सतर्क रहना चाहिए जिन्हें भगवान स्वीकार करते हैं। कोई भी इच्छा भ्रष्ट इच्छा हो सकती है या बन सकती है यदि हम उस इच्छा की संतुष्टि को भगवान को नहीं सौंपेंगे। हमें अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए भगवान के साधनों और समय के प्रति समर्पण करना चाहिए या भगवान हमें जो प्रदान करता है उसमें संतुष्ट रहना चाहिए, भले ही वो किसी इच्छा को पूरा करने के लिए कुछ भी न कर। यदि कोई इच्छा इतनी तीव्र हो जाती है कि वो हमारी समर्पण की स्थिति को बदल देती है, तो यह एक भ्रष्ट इच्छा बन गई है और हमें पाप करने का कारण बनेगी।
पाप से दूर हो गया।
हालाँकि इस साक्ष्य के लिए स्वयं की जाँच करना सहायक है कि हमने पाप किया होगा, हमें केवल अपनी आत्म परीक्षा पर निर्भर नहीं रहना चाहिए। यदि हम ऐसा करते हैं तो हम ये सोचने का जोखिम बढ़ा देते हैं कि हमने पाप करना बंद कर दिया है जबकि हमने वास्तव में ऐसा नहीं किया है। सबसे विश्वसनीय बात करने के लिए भगवान से पूछना है हमें करने के लिए हम में से उसकी परीक्षा के परिणामों को प्रकट करने के लिए। अलाइजा टास्क में जॉन सैनफोर्ड ने लिखा है कि उन्होंने भगवान से अपने पापों को प्रकट करने के लिए कहा ताकि वो उन्हें स्वीकार कर सकें। भगवान ने उन्हें धर्मग्रंथों की एक सूची दी, जिनमें से प्रत्येक में एक विशेष पाप का वर्णन था। यह आध्यात्मिक परीक्षा का एक अच्छा उदाहरण है जिसे हम सभी को खोजना चाहिए। हमें अपने बारे में गवाही प्राप्त करने के लिए भगवान को ईमानदारी से सुनना होगा, लेकिन विश्वासियों के रूप में हमें जानना चाहिए ताकि हम शुद्ध हो सकें और पाप पैदा करने वाली भ्रष्ट इच्छा को अपने अस्तित्व से दूर कर सकें। यीशु ने हमसे कहा कि हम अपने अस्तित्व से उस चीज़ को हटा दें जो हमें पाप करने के लिए प्रेरित करती है। किसी चीज़ को हटाने की हमारी आवश्यकता और क्या हटाना है, इसे मापने का भगवान से इसे हमारे सामने प्रकट करने के लिए कहने से बेहतर कोई तरीका नहीं है। हमें भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए कि वो हमारे सामने किसी भी पश्चाताप न किए गए पाप या ऐसी किसी भी चीज़ को प्रकट करे जो हमें पाप करने के लिए प्रेरित करती है। यदि वो पाप प्रकट करता है तो हमें उससे हमें क्षमा करने और हमें शुद्ध करने के लिए कहना चाहिए। यदि वो कुछ ऐसा प्रकट करता है जो हमें पाप करने के लिए प्रेरित करता है तो हमें उसे दूर करना चाहिए और विपरीत दिशा में मजबूत होने के लिए अपने हृदयों में परमेश्वर के वचन को बोना चाहिए। हमें पूछने की जरूरत है, भगवान द्वारा प्रकट की गई किसी भी चीज से निपटना है, फिर पूछना है कि क्या और कुछ है। हमें तब तक मांगते रहना चाहिए जब तक कि भगवान न कह दें कि अब और कुछ नहीं है। यीशु ने हमारे लिए अपना जीवन दे दिया, हमारे लिए अपना खून बहाया ताकि हम पाप की चेतना के बिना जीवन जी सकें, बिना इस बात के सचेत हुए कि हमने कभी पाप किया है। इब्रानियों अध्याय दस पद्य एक से फोर। हमें विश्वास के द्वारा अपने अंतःकरण की शुद्धि प्राप्त करनी चाहिए, फिर भी हमें सतर्क रहना चाहिए और किसी भी सक्रिय, पश्चाताप रहित पाप के प्रति सचेत रहना चाहिए। हमें किसी भी पाप के घटित होने पर उसका पता लगाने के लिए नियमित रूप से भगवान की खोज करने की आवश्यकता है और जब वो कहता है कि कोई पाप नहीं है तो उसकी अनुपस्थिति के बारे में आश्वस्त होना चाहिए।
हमें यीशु के बलिदान का सम्मान करना चाहिए और पाप की चेतना के बिना जीना चाहिए, फिर भी हमेशा इसकी अनुपस्थिति की पुष्टि करनी चाहिए। यह एक ऐसे व्यक्ति की तरह है जिसे कैंसर हुआ है जो इसे होने की दर्दनाक स्मृति से मुक्त होना चाहता है, लेकिन इसकी अनुपस्थिति की नियमित रूप से पुष्टि करने की आवश्यकता है। अध्याय पाँच, जीवन पाप से दूर हो गया। जीवन पाप से दूर हो गया। पाप से विमुख हुआ जीवन कैसा दिखता है? क्या यह रहस्यमय पूर्णता की स्थिति है जहाँ आगे कोई विकास संभव नहीं है, जैसा कि कुछ लोग कल्पना करते हैं? यह एक आस्तिक के जीवन से कैसे मेल खाता है? किसी आस्तिक के आध्यात्मिक विकास में यह किस बिंदु पर घटित होता है?
एक आस्तिक का आध्यात्मिक विकास।
बाइबल हमें एक आस्तिक के आध्यात्मिक विकास के बारे में कई बातें बताती है। जब हम देखते हैं कि ये चीजें एक साथ कैसे फिट बैठती हैं तो हम देख सकते हैं कि पाप से दूर हुआ जीवन उनके साथ कैसे फिट बैठता है। निम्नलिखित रूपरेखा हमें आध्यात्मिक विकास का एक सिंहावलोकन और कुछ विवरणों पर चर्चा आयोजित करने की रूपरेखा प्रदान करती है। जन्म, सुनवाई, वर्तमान स्थिति और वर्तमान भाग्य, पाप और न्याय, वर्तमान दशा व भाग्य से बचने का उपाय, धार्मिकता,
प्रभु का भय,
नई वाचा में प्रवेश करना, स्वीकार करना हालत और किस्मत, यीशु भगवान है, वचन, स्वच्छ विवेक, बपतिस्मा, पश्चाताप करना, उन चीजों को दूर करना जो पाप का कारण बनती हैं, ऐसी चीजें जोड़ना, बोना जो हमें पाप से विमुख करती हैं।
पवित्र आत्मा प्राप्त करें।
विकास, वो वाई, व्यायाम,
परिपक्वता,
श्रवण। विश्वास मसीह के वचन को सुनने और सुनने से आता है। रोमियो अध्याय दस पद्य सत्रह। एक आस्तिक का जीवन आवश्यक रूप से सुनने के साथ शुरू होता है। हमें इसका सच सुनना चाहिए। हमारी वर्तमान स्थिति, हमने भ्रष्ट इच्छाओं को अपने अस्तित्व के हिस्से के रूप में स्वीकार किया है और वे हमारे मार्ग को मृत्यु का मार्ग बनाने के लिए हम में काम कर रहे हैं। हमारा वर्तमान भाग्य हमारे दिल में भ्रष्ट इच्छाओं के कारण हम नुकसान, मृत्यु और विनाश का एक अस्थायी जीवन जिएंगे, जिसके बाद भगवान से अलग होकर अनंत आग में एक अनंत जीवन जिएंगे। ये बुरी खबर है। हमें अच्छी खबर भी सुननी चाहिए। हमें यह अवश्य सुनना चाहिए कि भगवान ने अपने पुत्र यीशु की मृत्यु और पुनरुत्थान के माध्यम से हमारी वर्तमान स्थिति और हमारे वर्तमान भाग्य से बचने का एक रास्ता बनाया है। भगवान हमें उसके साथ एक अनुबंध में प्रवेश करके बचने के इस रास्ते तक पहुंच प्रदान करता है। ये सुनकर और विश्वास करते हुए कि ये बातें सच हैं, हमें उस वाचा में प्रवेश करना चाहिए जो भगवान ने हमें दी है।
प्रभु का भय।
हम अपनी वर्तमान स्थिति, भाग्य और परमेश्वर की वाचा के द्वारा अन्य लोगों से या परमेश्वर से बचने के रास्ते की सच्चाई सुन सकते हैं। जब हम उन्हें अन्य लोगों से सुनते हैं तो हम वास्तविकता का प्रतिनिधित्व सुनते हैं। जब हम उन्हें भगवान से सुनते हैं तो हम उनकी वास्तविकता को सीधे सुनते हैं। ये बहुत अधिक शक्तिशाली है। परमेश्वर की ओर से यह सुनना कि हमारी वर्तमान स्थिति का परिणाम हानि, मृत्यु, विनाश और अनंत अग्नि में होगा, प्रभु का भय है। यदि हमें परमेश्वर के साथ नई वाचा को केवल अपने होठों से नहीं, बल्कि अपने हृदयों से स्थापित करना है तो प्रभु का भय आवश्यक है। अपनी वर्तमान स्थिति का सच दूसरे लोगों से सुनना सत्य है, लेकिन यह मनुष्यों के उपदेश से होता है। यह आवश्यक रूप से सत्य की उनकी धारणा, समझ और अभिव्यक्ति द्वारा सीमित है। परमेश्वर की ओर से सत्य सुनना प्रभु का सच्चा भय है, जो हमारी धारणा और समझ को फिट करने के लिए परमेश्वर द्वारा व्यक्त किया गया है। ये लोग अपने मुँह से पास आते हैं और अपने होठों से मेरा सम्मान करते हैं, जबकि उनके दिल मुझसे दूर हैं और मेरा डर पुरुषों के उपदेश से सिखाया जाता है। यशायाह अध्याय उनतीस पद्य तेरह। हमें पूरे दिल से परमेश्वर की नई वाचा में प्रवेश करने की आवश्यकता है। प्रभु का भय हमें ऐसा करने में मदद करता है। ये कुछ ऐसा है जिसे परमेश्वर ने पहली वाचा में प्रवेश करते समय इसराइल की सहायता करने के लिए उपयोग किया था। डरो मत, क्योंकि परमेश्वर तुम्हें परखने के लिए आया है, और इस क्रम में कि उसका भय तुम्हारे साथ बना रहे ताकि तुम पाप न करो। निर्गमन अध्याय 20 पद्य 20। वाचा में प्रवेश करना, स्वीकार करना। परमेश्वर के साथ नई वाचा में प्रवेश करने के लिए हमें उसके द्वारा निर्धारित नियमों और शर्तों को पूरा करना होगा। इनमें से पहली शर्त भगवान द्वारा हमारे सामने प्रकट किए गए सत्य को स्वीकार करना है। स्वीकार करना कबूल करने से होता है। नई वाचा के मामले में हम स्वीकार कबूल करके शुरुआत करते हैं। हमारी वर्तमान स्थिति हमने भ्रष्ट इच्छाओं को अपने अस्तित्व का हिस्सा मान लिया है और वे हमारे अंदर हमारे मार्ग को मृत्यु का मार्ग बनाने का काम कर रही हैं। हमारा वर्तमान भाग्य हमारे दिल में भ्रष्ट इच्छाओं के कारण हम हानि, मृत्यु और विनाश का एक अस्थायी जीवन जिएँगे, जिसके बाद भगवान से अलग होकर अनंत आग में एक शाश्वत जीवन जिएँगे।
कि भगवान ने अपनी नई वाचा के माध्यम से हमारी वर्तमान स्थिति और भाग्य से बचने का एक रास्ता प्रदान किया है।
परमेश्वर ने अपने पुत्र यीशु के माध्यम से हमारे साथ अपनी नई वाचा बनाई है। परमेश्वर ने यीशु को प्रभु बनाया है, उसने उसे स्वर्ग और पृथ्वी पर सारा अधिकार दिया है। वो नई वाचा का मध्यस्थ है। परमेश्वर के साथ नई वाचा में प्रवेश करने के लिए हमें ये स्वीकार स्वीकार करना होगा कि यीशु ही प्रभु है।
जब परमेश्वर ने यीशु को प्रभु बनाया तो उसने स्वर्ग और पृथ्वी में सब कुछ उसकी आज्ञा मानने के लिए बाध्य किया। ये स्वीकार करना, कबूल करना कि यीशु प्रभु है, आवश्यक रूप से हमारे द्वारा बताई गई हर बात में उसकी आज्ञा मानने के हमारे दायित्व को स्वीकार करना, कबूल करना शामिल है। नई वाचा में प्रवेश करना यीशु द्वारा हमें जो कुछ भी करने के लिए कहा जाता है, उसका पालन करने के हमारे दायित्व को स्वीकार स्वीकार करने के साथ जारी रहता है। यह मूलतः वही प्रतिज्ञा है जो इसराइल को परमेश्वर के साथ पुरानी वाचा में प्रवेश करने के लिए करनी थी। मूसा ने वाचा की पुस्तक ली और लोगों को सुनाए। और उन्होंने कहा, जो कुछ यहोवा ने कहा है वो सब हम करेंगे और उसकी आज्ञा मानेंगे। और मूसा ने लोहू को लेकर लोगों पर फेंक दिया और कहा, देखो, यह उस वाचा का लोहू है जो यहोवा ने इन सब वचनों के अनुसार तुम्हारे साथ बांधी है। निर्गमन अध्याय 24 पद्य सात और आठ।
प्रतिज्ञा करना।
यदि हम बपतिस्मा की यहूदी जड़ों को समझते हैं तो हम समझेंगे कि इसमें एक समान लेकिन मजबूत प्रतिज्ञा शामिल है। बपतिस्मा में हमारे पुराने जीवन, हमारी पुरानी स्थिति को पूरी तरह से छोड़ने और एक नए जीवन में जाने की प्रतिज्ञा शामिल है। एक दूल्हा और दुल्हन को अपने पुराने जीवन को समाप्त करने और एक साथ एक नया जीवन शुरू करने की प्रतिज्ञा के संकेत के रूप में बपतिस्मा दिया जाएगा। नई वाचा में प्रवेश करने के एक भाग के रूप में बपतिस्मा पाप और मृत्यु को जन्म देने वाली भ्रष्ट इच्छाओं के साथ हमारी पूर्व स्थिति को छोड़ने और हमें प्रेरित करने के लिए परमेश्वर के वचन में जो जीवन के साथ एक नई स्थिति में जाने की हमारी यह पाप से दूर रहने की हमारी प्रतिज्ञा का संकेत है, स्वच्छ अंतःकरण के साथ भगवान के सामने जीने की प्रतिज्ञा। नूह के दिनों में जब जहाज बनाया जा रहा था, तब परमेश्वर ने धैर्यपूर्वक प्रतीक्षा की। इसमें केवल कुछ लोग कुल मिलाकर आठ पानी के माध्यम से बचाए गए थे। और यह पानी बपतिस्मा का प्रतीक है जो अब आपको भी बचाता है, शरीर से गंदगी को हटाने का नहीं बल्कि भगवान के प्रति स्वच्छ अंतःकरण की प्रतिज्ञा का।
पहला पतरस अध्याय तीन पद्य बीस और इक्कीस।
निसंदेह हम अपनी भ्रष्ट इच्छा की स्थिति में इस प्रतिज्ञा को निभाने की आशा नहीं कर सकते। भगवान ये जानता है और नई वाचा में वो हमें जो प्रमुख प्रावधान देता है उनमें से एक है हमारे द्वारा स्वीकार की गई भ्रष्ट इच्छाओं को दूर करने की शक्ति, नई भ्रष्ट इच्छाओं को अस्वीकार करने की शक्ति और इच्छा करने और उसकी इच्छा पूरी करने की शक्ति। इसलिए हमारी प्रतिज्ञा उस शक्ति का उपयोग करने की प्रतिज्ञा है जो भगवान हमें हमारे अस्तित्व से हटाने के लिए देता है, जो हमें पाप करने और उसके वचन को हमारे दिलों में बोने का कारण बनता है ताकि यह हमारे अंदर भगवान के जीवन और प्रकृति का उत्पादन करे। ये पश्चाताप की प्रक्रिया है और नई वाचा में प्रवेश करने का एक आवश्यक हिस्सा है। आध्यात्मिक विकास के इस बिंदु पर एक आस्तिक ने उन भ्रष्ट इच्छाओं को हटा दिया है जो उन्हें पाप का कारण बनाती हैं। वे अब भ्रष्ट इच्छाओं के अनुसार नहीं जीते हैं और वे परमेश्वर की इच्छा को पूरा करने की अपनी प्रतिज्ञा के अनुसार जीते हैं। पतरस इसे उन लोगों के नए जीवन के रूप में वर्णित करता है जो पाप करना बंद कर चुके हैं। यहीं पर पाप से मुक्ति एक आस्तिक के आध्यात्मिक विकास और जीवन में फिट बैठती है।
जॉन पहला जॉन में लिखते हुए हमें यह मापने का एक भरोसेमंद तरीका देता है कि आध्यात्मिक जन्म प्रक्रिया कब पूरी होती है। वो इस बात से सहमत हैं कि जन्म प्रक्रिया के अंत तक एक आस्तिक ने पाप करना बंद कर दिया है। जो पाप करता है शैतान का वो है, क्योंकि आरंभ से ही शैतान पाप करता है, क्योंकि यह परमेश्वर का पुत्र इसलिए प्रकट हुआ कि शैतान के कामों को नष्ट करे। जो कोई परमेश्वर से उत्पन्न हुआ है वो पाप नहीं करता, क्योंकि उसका बीज उसमें बना रहता है और वो पाप नहीं कर सकता, क्योंकि परमेश्वर से वो उत्पन्न हुआ है। पहला यूहन्ना अध्याय तीन पद्य आठ और नौ।
विवरण बताने के लिए।
जो कोई परमेश्वर से उत्पन्न हुआ है उसने पाप करना बंद कर दिया है, क्योंकि परमेश्वर का वचन उसमें बना रहता है और उसे पाप करने से रोकता है। जिसने पाप करना बंद नहीं किया है उसने जन्म प्रक्रिया पूरी नहीं की है। जन्म प्रक्रिया पूरी हो गई है, लेकिन कहीं अधिक विकास आगे है। विकास जन्म के बाद विकास होता है और हमें आध्यात्मिक विकास की बहुत आवश्यकता है। जेम्स अध्याय एक पद्य तीन से पाँच और दूसरा पतरस अध्याय एक पद्य पाँच से सात आध्यात्मिक विकास के कुछ क्षेत्रों की सूची बनाते हैं। आस्था, अच्छाई, सदाचार, ज्ञान,
आत्मा संयम,
दृढ़ता, धैर्य, बुद्धि, देवभक्ति, भाईचारे का स्नेह, प्यार। पॉल ने धार्मिकता, देवभक्ति, विश्वासयोग्यता, प्रेम, दृढ़ता और नम्रता को सूचीबद्ध किया है। प्रथम तीमुथियुस अध्याय छह पद्य ग्यारह, गलातियों अध्याय पांच पद्य बाईस और तेईस में इनमें से कुछ को आत्मा के फल के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। आनंद, शांति, दृढ़ता, दया, अच्छाई, विश्वासयोग्यता, नम्रता, आत्मसंयम से प्रेम करें। आध्यात्मिक विकास और नई वाचा में चलने का केंद्र श्रवण में वृद्धि है। यदि हमें परमेश्वर जो कुछ भी कहता है उसे करने की अपनी प्रतिज्ञा निभानी है, तो हमें उसे ये कहते हुए सुनना चाहिए। जब हम सुनने में बढ़ते हैं तो हम विश्वास, बूझना, मापने और समझने में बढ़ते हैं। आध्यात्मिक विकास में विवेक बहुत महत्वपूर्ण है। हमें सत्य और त्रुटि, सत्य की भावना और त्रुटि की भावना, क्या अच्छा है और क्या बुरा है, भगवान की इच्छा क्या है और क्या नहीं है, भगवान का वचन क्या कहता है और क्या नहीं कहता है, को समझने की जरूरत है। आध्यात्मिक विकास श्रवण से उत्पन्न होता है और श्रवण शब्द से उत्पन्न होता है, इसलिए सभी आध्यात्मिक विकास शब्द से उत्पन्न होता है। यह नई वाचा का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। यहोवा की यह वाणी है, जो वाचा मैं उन दिनों के बाद इस्राएल के घराने से बांधूंगा वो ये है, मैं अपनी व्यवस्था उनके भीतर समवाऊंगा और उसे उनके हृदय पर लिखूंगा। यिर्मयाह अध्याय इकतीस पद्य तैंतीस।
परमेश्वर अपना वचन हमारे हृदयों में लिखता है जैसे हम उसे अपने हृदयों में बोते हैं। अपने वचन के माध्यम से वो हमें आध्यात्मिक विकास और अनंत जीवन एक समय में एक बीज देता है। हम अपने हृदयों में वचन के बीज बोकर और उन्हें छीने जाने या दबा दिए जाने से बचाकर अपना आध्यात्मिक विकास करते हैं। सारी गंदगी और व्याप्त दुष्टता को दूर करो और अंदर डाले गए शब्द को नम्रता से ग्रहण करो जो तुम्हारी इम्प्लांटेड को बचाने में सक्षम है। जेम्स अध्याय एक पद्य इक्कीस। इसलिए अपने आप को हर तरह की बुराई और धोखे, पाखंड, ईर्ष्या और हर तरह की बदनामी से मुक्त करो। नवजात शिशुओं की तरह शब्द के शुद्ध दूध की प्यास ताकि इसके द्वारा आप अपने उद्धार में बढ़ सकें।
पहला पतरस अध्याय दो पद्य और दो। परिपक्वता।
विकास परिपक्वता में पूरा होता है। आध्यात्मिक परिपक्वता एक आस्तिक के आध्यात्मिक विकास का अपेक्षित परिणाम है। आध्यात्मिक रूप से परिपक्व व्यक्ति की प्रमुख विशेषताओं में से एक है प्रभेद होना। जो व्यक्ति आध्यात्मिक रूप से परिपक्व होता है, वो शारीरिक के अलावा आध्यात्मिक रूप से भी समझता और परखता है। वे अपनी समझ का सहारा नहीं लेते, बल्कि सच्चाई की ओर मार्गदर्शन करने के लिए भगवान की तलाश करते हैं। परिणामस्वरूप वे आध्यात्मिक चीजों, सत्य और त्रुटि, अच्छाई और बुराई, और वचन क्या कहता है और क्या नहीं कहता है को पहचानते हैं। स्वाभाविक मनुष्य परमेश्वर के आत्मा की बातें ग्रहण नहीं करता, क्योंकि वे उसकी दृष्टि में मूर्खतापूर्ण हैं और वो उन्हें समझ नहीं पाता क्योंकि वे आत्मिक रूप से समझी जाती हैं। प्रथम कुरिन्थियों अध्याय दो पद्य चौदह। लेकिन ठोस भोजन परिपक्व लोगों के लिए है, जिनके पास अच्छे और बुरे में अंतर करने के लिए निरंतर अभ्यास द्वारा प्रशिक्षित विवेक की शक्ति है। इब्रानी अध्याय पांच पद्य चौदह। एक कुरिन्थियों अध्याय तीन पद्य एक में पौल लिखता है कि अपरिपक्व लोग आध्यात्मिक चीजों को समझने में सक्षम नहीं हैं। और इफिसियों अध्याय चार पद्य चौदह में वो लिखता है कि वे सिद्धांत की हर हवा से इधर उधर उछाले जाते हैं, वे अभी तक सत्य और त्रुटि को समझने में सक्षम होने के बिंदु तक विकसित नहीं हुए हैं, वचन क्या कहता है और क्या नहीं कहता है। आध्यात्मिक रूप से परिपक्व व्यक्ति की एक अन्य प्रमुख विशेषता आत्मनियंत्रण है। विशेष रूप से वे अपनी जीभ पर नियंत्रण रखते हैं। यदि कोई जो कहता है उसमें ठोकर नहीं खाता है, तो वो एक परिपक्व व्यक्ति है जो अपने पूरे शरीर को नियंत्रित करने में भी सक्षम है।
जेम्स अध्याय तीन पद्य दो।
मनुष्य अपनी शक्ति या योग्यता से अपनी जीभ को वश में नहीं कर सकता, परंतु अपने हृदय की प्रचुरता से मुंह बोलता है। आध्यात्मिक रूप से परिपक्व व्यक्ति ने अपने हृदय से वो बात निकाल दी है जिसके कारण वे अनुचित बातें करते हैं और उन्होंने अपना हृदय परमेश्वर के वचन से भर दिया है। उनके हृदय में प्रचुर मात्रा में वचन आत्मसंयम का फल उत्पन्न करता है।
आध्यात्मिक रूप से परिपक्व व्यक्ति जिस तरह से अपने अस्तित्व को पहचानता है और नियंत्रित करता है, वो आध्यात्मिक रूप से परिपक्व व्यक्तियों की एक और विशेषता को उजागर करता है। वे आध्यात्मिक रूप से दिमाग वाले होते हैं। आध्यात्मिक रूप से परिपक्व व्यक्ति मांस और रक्त प्रक्रियाओं का उपयोग करके मांस और रक्त के विरुद्ध कुश्ती नहीं लड़ता है। वे आध्यात्मिक शक्ति और आध्यात्मिक प्रक्रियाओं का उपयोग करके बाधाओं पर काबू पाते हैं। पहाड़ी उपदेश में यीशु ने हमें बताया कि हमें अपने शत्रुओं से प्रेम करना चाहिए और उन लोगों के लिए प्रार्थना करनी चाहिए जो हमें सताते हैं और उन्होंने कहा कि यह परिपक्व होने का एक हिस्सा है, वैसे ही जैसे हमारे स्वर्गीय पिता परिपक्व हैं। मैथ्यू अध्याय पाँच पद्य तैतालीस पैंतालीस, यह उन रियासतों और शक्तियों के खिलाफ लड़ने के लिए आध्यात्मिक शक्ति और प्रक्रियाओं का उपयोग कर रहा है जो हमारे दुश्मनों और हमें सताने वालों के साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं। अपरिपक्व लोग इसे समझ नहीं पाते हैं और मांस और रक्त के दुश्मनों और उत्पीड़कों के खिलाफ मांस और रक्त प्रक्रियाओं का उपयोग करके कुश्ती लड़ते हैं। आध्यात्मिक रूप से परिपक्व होने से पहले एक आस्तिक को पाप से दूर हो जाना चाहिए। जो व्यक्ति पाप से विमुख नहीं हुआ है, उसमें आध्यात्मिक रूप से परिपक्व व्यक्ति के आत्मनियंत्रण का अभाव है। आध्यात्मिक रूप से परिपक्व तरीके से पहचानना से पहले एक व्यक्ति को भी पाप से दूर होना चाहिए। यीशु कहते हैं कि स्पष्ट रूप से बूझना से पहले हमें अपनी आँखों से किरण को हटा देना चाहिए। मत्ती अध्याय सात पद्य पाँच, वे भ्रष्ट इच्छाएँ जो हमें पाप करने के लिए प्रेरित करती हैं, हमारी धारणा और समझ को भ्रष्ट कर देती हैं। हमें उन्हें अपने अस्तित्व से दूर करना होगा ताकि हमारे हृदय में उत्पन्न होने वाले वचन के माध्यम से हम स्पष्ट रूप से बूझ ना सकें। पाप नहीं कर सकता। पाप से मुक्त जीवन के बारे में एक प्रश्न यह है कि क्या कोई व्यक्ति ऐसी स्थिति तक पहुँच सकता है जहाँ वो पाप नहीं कर सकता, जहाँ वो पाप करने में असमर्थ है? जवाब ना है। हमारे अस्तित्व की स्थिति गतिशील है और हमारे दिलों में बोए गए बीज की प्रकृति पर निर्भर है। एक अच्छे पेड़ में परिपक्व होने वाला अच्छा बीज भ्रष्ट फल नहीं ला सकता है। परमेश्वर के वचन का बीज भ्रष्ट फल नहीं ला सकता। इसके अलावा यह अविनाशी है। परमेश्वर हमें अपना कवच और उसकी सत्य की आत्मा और उसकी सेवकाई आत्माओं की सहायता भी देता है। जब हम उस स्थिति में होते हैं जहाँ हम हैं तो हम पाप नहीं कर सकते। उन भ्रष्ट इच्छाओं को जो हमें पाप करने के लिए प्रेरित करती हैं, हमारे हृदय से दूर कर दिया है। हमारे दिलों को परमेश्वर के वचन से भर दिया। भ्रष्ट इच्छाओं को स्वीकार करने के प्रलोभन का विरोध करने के लिए भगवान का कवच पहने। भगवान से हमारा मार्गदर्शन करने और हमें समझने में मदद करने के लिए सत्य की आत्मा भेजने के लिए कहें। भ्रष्ट इच्छाओं को स्वीकार करने के खिलाफ हमें मजबूत करने के लिए भगवान से अपनी सेवकाई आत्माओं को भेजने के लिए कहें। आभारी हैं। ऐसी स्थिति तब तक बनी रहेगी जब तक हम इसे बनाए रखने के लिए आवश्यक चीजें करते रहेंगे। यदि हम उन कार्यों को करने में पर्याप्त चूक करते हैं तो न केवल हम पाप कर सकते हैं, बल्कि हम पाप करेंगे।
अध्याय छह पाप, मृत्यु और अनंत जीवन। इससे पहले हमने यीशु की आज्ञा को देखा कि जो हमारे होने से पाप का कारण बनता है उसे हटा दें। उस समय हमने उन परिणामों को नहीं देखा जो उसने घोषित किए थे, जो हमारी आज्ञा का पालन करने या उसकी आज्ञा की अवज्ञा करने के परिणाम स्वरूप होंगे। यदि तेरी दाहिनी आँख तुझे पाप कराती है तो उसे निकालकर फेंक दे, क्योंकि यह इससे भला है कि तू अपने अंगों में से एक को खो दे, इससे कि तेरा सारा शरीर नरक में डाल दिया जाए। और यदि तेरा दाहिना हाथ तुझसे पाप कराए तो उसे काटकर फेंक दे, क्योंकि तुम्हारा सारा शरीर नरक में जाने से अच्छा है कि तुम अपने एक अंग को खो दो। मैथ्यू अध्याय पांच पद्य उनतीस और तीस। यदि तेरा हाथ या पाँव तुझे पाप कराता है तो उसे काटकर फेंक दे। अपंग या लंगड़ा होकर जीवन में प्रवेश करना तुम्हारे लिए इससे भला है कि दो हाथ या दो पाँव रहते हुए अनंत आग में डाला जाए। और यदि तेरी आँख तुझसे पाप करवाए तो उसे निकालकर फेंक दे। तेरे लिए एक आँख के साथ जीवन में प्रवेश करना इससे भला है कि दो आँखों के साथ तू नरक की आग में डाला जाए। मैथ्यू अध्याय 18 पद्य आठ और नौ। यदि तेरा हाथ तुझसे पाप करवाए तो उसे काट डाल। तुम्हारे लिए ये बेहतर है कि तुम अपंग होकर जीवन में प्रवेश करो बजाय इसके कि दो हाथों के साथ नरक में कभी न बुझने वाली आग में जाओ। और यदि तेरा पैर तुझे पाप कराता है तो उसे काट डाल। तुम्हारे लिए लंगड़ा होकर जीवन में प्रवेश करना इससे भला है कि दो पांवों के साथ नरक में डाला जाए। और यदि तेरी आँख तुझसे पाप करवाए तो उसे निकाल डाल। तुम्हारे लिए एक आँख के साथ परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना इससे भला है कि दो आँखों के साथ तुम नरक में फेंके जाओ। मरकुस अध्याय नौ पद्य चौवालीस से सैंतालीस। ये वास्तव में महत्वपूर्ण है कि हम स्पष्ट रूप से सुने कि यीशु यहाँ क्या कह रहे हैं। जिस व्यक्ति की इच्छाएँ भ्रष्ट हैं और जो उन्हें पाप करवाता है, उसने जीवन में प्रवेश नहीं किया है, वे आध्यात्मिक रूप से मर चुके हैं। हम जीवन में प्रवेश नहीं कर सकते जो अनंत जीवन भ्रष्ट इच्छाओं के साथ जो हमें पाप कराती हैं। यदि हम उन भ्रष्ट इच्छाओं को दूर नहीं करते हैं जो हमें पाप करने के लिए प्रेरित करती हैं, तो हम मृत्यु में बने रहेंगे और नरक में अनंत आग का सामना करेंगे। हमें अनंत जीवन में प्रवेश करने के लिए उन सभी भ्रष्ट इच्छाओं को दूर करना होगा जो हमें पाप की ओर ले जाती हैं। अध्याय सात, क्या पाप से विमुख होना संभव है? ये स्पष्ट होना चाहिए कि शैतान पाप से विमुख होने का विरोध करेगा। किसी को पाप से दूर जाने से रोकने की कोशिश करने का सबसे अच्छा स्थान उन्हें यह विश्वास दिलाना है कि यह संभव नहीं है। एक बार जब किसी व्यक्ति को यह समझा दिया जाता है कि यह संभव नहीं है तो वे पाप से रुकने का प्रयास नहीं करेंगे और वे उन लोगों का विरोध करेंगे जो कहते हैं कि यह संभव है। हमें किसी भी विश्वास को स्वीकार करने से पहले विशेष रूप से सतर्क रहना चाहिए कि कुछ संभव नहीं है, विशेष रूप से कुछ ऐसा जिसे करने के लिए भगवान ने हमें आदेश दिया है। भगवान कहते हैं कि सभी चीजें संभव हैं और कुछ भी असंभव नहीं है। मैथ्यू अध्याय सत्रह पद्य बीस, मरकुस अध्याय नौ पद्य तेईस।
यदि आपका विश्वास राई के दाने जितना छोटा है तो आप इस पर्वत से कह सकते हैं, यहाँ से वहाँ चले जाओ और वो चला जाएगा। आपके लिए कुछ भी असंभव नहीं होगा। जो विश्वास करता है उसके लिए सभी चीज़ें संभव हैं। हम अपनी शक्ति और समझ से पाप से विमुख नहीं हो सकते। हालाँकि इसका मतलब यह नहीं है कि हमारे पास ऐसी कोई शक्ति और प्रक्रिया उपलब्ध नहीं है जो हमें पाप से दूर कर दे। न केवल संभव है, बल्कि आसान भी है। मैंने प्रार्थना की थी और प्रभु का भय प्राप्त किया था। तब मैंने परमेश्वर के कवच को धारण करने और सत्य की आत्मा और त्रुटि की आत्मा को समझने के बारे में सीखा। एक रात जब मैं भगवान के कवच के बारे में सोच रहा था और सत्य की भावना को पहचानना के बाद मुझे एहसास हुआ कि वे आज्ञाएँ थीं जिनका पालन करना चाहिए। कवच पहनो और आत्माओं को पहचानो। मैंने उन्हें बार बार पढ़ा था, लेकिन जब मैंने अंततः उनका पालन किया तो उन्होंने मेरे जीवन में एक बड़ा बदलाव ला दिया। मुझे आश्चर्य हुआ कि कितने अन्य आदेश जिन्हें मैं नजरअंदाज कर रहा था। मैंने आज्ञा मानने के लिए आदेशों की तलाश में पढ़ने का संकल्प लिया। मैंने जॉन की पुस्तक अध्याय आठ में पढ़ना शुरू किया। जब मैं जॉन अध्याय आठ पद्य ग्यारह पर आया तो मैंने इसे एक आदेश के रूप में पहचाना। जाओ और फिर पाप मत करो। यूहन्ना अध्याय आठ पद्य ग्यारह। हाँ, यीशु ने वो आदेश लगभग 2000 वर्ष पहले एक स्त्री को कहा था, लेकिन ये स्पष्ट लग रहा था कि आत्मा मुझसे बात कर रही थी। जब मैंने पूछा कि क्या ऐसा है तो उन्होंने उत्तर दिया, हाँ। मैं मुझे नहीं पता कि क्या ये संभव है कि मैं जाऊँ और फिर पाप न करूँ। मैंने पहले भी कोशिश की है और असफल रहा हूँ। आत्मा, आप असफल हुए क्योंकि आपने अपनी शक्ति और समझ का उपयोग करने का प्रयास किया। यदि आप मेरी शक्ति की खोज करेंगे और इसका उपयोग कैसे करेंगे, तो आप पाएँगे कि अब पाप न करना न केवल संभव है, बल्कि यह आसान भी है। मैं आसान। क्या वो सच है? आत्मा, क्या सेब के पेड़ के लिए नाशपाती न उगाना कठिन या आसान है? मैं यह आसान है। आत्मा तो यह आसान है। शास्त्र आधारित आपत्तियों को संबोधित करना। जो लोग मानते हैं कि पाप से मुँह मोड़ना संभव नहीं है, वे धर्मग्रंथ के कुछ छंदों पर अपना विश्वास रखते हैं।
पहला यूहन्ना अध्याय एक पद्य आठ और दस।
यदि हम कहते हैं कि हम में कोई पाप नहीं है, तो हम अपने आप को धोखा देते हैं और सत्य हम में नहीं है। यदि हम अपने पापों को स्वीकार करते हैं, तो वो हमारे पापों को क्षमा करने और हमें सभी अधर्म से शुद्ध करने में विश्वासयोग्य और धर्मी है। यदि हम कहें कि हमने पाप नहीं किया, तो हम उसे झूठा ठहराते हैं और उसका वचन हम में नहीं है।
पहला यूहन्ना अध्याय एक पद्य आठ से दस।
जॉन अग्नोस्टिक्स के एक समूह का सामना कर रहा था। ज्ञानी आध्यात्मिक विकास के चरण में थे जहाँ उन्हें ये स्वीकार करने की आवश्यकता थी कि यीशु ही प्रभु हैं। हालाँकि उन्होंने ये स्वीकार करने से इनकार कर दिया कि उन्होंने भ्रष्ट, पाप उत्पादक इच्छाओं को अपने अस्तित्व में स्वीकार कर लिया है। उन्होंने पाप से मुक्तिदाता की आवश्यकता को स्वीकार करने से इनकार कर दिया। उन्होंने यह मानने से इनकार कर दिया कि यीशु देह में आए थे और वो प्रभु हैं। जॉन यह नहीं कह रहा है कि हम पाप करना बंद नहीं कर सकते। जेम्स अध्याय तीन पद्य दो। कुछ लोगों ने जेम्स अध्याय तीन पद्य दो को इस अर्थ में पढ़ा कि जेम्स ने कहा कि हम सभी पाप करते हैं और इससे साबित होता है कि पाप से दूर रहना संभव नहीं है, क्योंकि हम सब अनेक प्रकार से ठोकर खाते हैं। और यदि कोई अपनी बात में चूक न करे तो, तो वो आध्यात्मिक रूप से परिपक्व मनुष्य है और अपने पूरे शरीर पर लगाम लगाने में भी सक्षम है। जेम्स अध्याय तीन पद्य दो। जेम्स जो कह रहा है उसे समझने में दो समस्याएँ हैं। पहला, उनके द्वारा सभी शब्द का प्रयोग क्या ये शाब्दिक है, अर्थात प्रत्येक व्यक्ति, या आलंकारिक? हिब्रू में सभी का उपयोग अक्सर आलंकारिक रूप से किया जाता है, ये सोचकर कि बहुमत या आवश्यक भाग या यहाँ तक कि एक महत्वपूर्ण या अत्यधिक दृश्यमान घटक संभवतः बहुमत से बहुत छोटा है। तीन कभी कभी ऐसे आलंकारिक उपयोग के बाद अपवादों की सूची दी जाती है। जेम्स अध्याय तीन पद्य दो में यही मामला है। जेम्स तुरंत इस कथन का अनुसरण करते हैं कि सभी लोग कई मायनों में ठोकर खाते हैं, सिवाय इसके कि यदि कोई उनकी बात में चूक नहीं करता है। दूसरी समस्या यह है कि हम पैव अनुवादित ठोकर शब्द को कैसे समझते हैं। यहाँ जेम्स का प्रयोग शाब्दिक ठोकर या यात्रा के बजाय स्पष्ट रूप से आलंकारिक है। जेम्स का उपयोग यहाँ शाब्दिक ठोकर या यात्रा के बजाय स्पष्ट रूप से आलंकारिक है। लाक्षणिक रूप से इस तरह की ठोकर एक साधारण गलती से कुछ भी हो सकती है, जैसे कि एक तथ्यात्मक त्रुटि, पाप या पूरी तरह से मोक्ष से गिरना। हम जो जानते हैं वो ये है कि कम से कम अत्यधिक दृश्यमान संख्या में लोग ठोकर खाते हैं और जो आध्यात्मिक रूप से परिपक्व होते हैं वे जो कहते हैं उसमें ठोकर नहीं खाते हैं। जिस संदर्भ में जेम्स ठोकर का उपयोग करता है वो महत्वपूर्ण है। पूर्ववर्ती श्लोक में जेम्स कहते हैं, हे मेरे भाइयों, तुम में से बहुतों को शिक्षक न बनना चाहिए, क्योंकि तुम जानते हो कि हम जो पढ़ाते हैं उनका न्याय और भी कठोरता से किया जाएगा। जेम्स अध्याय तीन पद्य एक। यह मददगार है। टिमोथी में पॉल शिक्षक बनने के इच्छुक आध्यात्मिक रूप से अपरिपक्व लोगों की समस्या के बारे में लिखते हैं। जैसा कि मैंने आपसे आग्रह किया था जब मैं मैसेडोनिया जा रहा था, तो इफिसुस में ही रहें ताकि आप कुछ व्यक्तियों को निर्देश दे सकें कि वे कोई अलग सिद्धांत न सिखाएँ, न ही खुद को मिथकों और अंतहीन वंशावली के लिए समर्पित करें, जो भगवान के नेतृत्व के बजाय अटकलों को बढ़ावा देते हैं। हमारे आरोप का उद्देश्य वो प्रेम है जो शुद्ध हृदय, अच्छे विवेक और सच्चे विश्वास से उत्पन्न होता है। कुछ लोग इनसे भटककर कानून के शिक्षक बनने की इच्छा रखते हुए व्यर्थ चर्चा में भटक गए हैं, बिना ये समझे कि वे क्या कह रहे हैं या वे चीजें जिनके बारे में वे आश्वस्त दावे करते हैं। प्रथम तीमुथियुस अध्याय एक पद्य तीन से सात।
निश्चित रूप से प्रारंभिक चर्च का एक अत्यधिक दृश्यमान हिस्सा व्यर्थ चर्चा में फंस गया। यहूदियों ने गलातियों को सिखाया कि उनका खतना किया जाना चाहिए। गूढ़ ज्ञानवादियों ने दावा किया कि उनमें कोई पाप नहीं है। दूसरों ने मांस खाने और पवित्र दिन मनाने के संबंध में शिक्षा दी। शिक्षक ये समझे बिना पढ़ा रहे हैं कि वे क्या कह रहे हैं या जिन चीजों के बारे में वे आत्मविश्वासपूर्ण दावे कर रहे हैं। ठोकर खाना और दूसरों को ठोकर खिलाना। बहुत सारे शिक्षक और पर्याप्त सत्य नहीं। बहुत सारे शिक्षक तब पढ़ाते हैं जब उन्हें बुनियादी सिद्धांतों को सिखाने के लिए किसी की आवश्यकता होती है और उन्हें धार्मिकता के बारे में शब्द लागू करने का अनुभव नहीं होता है। सैद्धांतिक ठोकर धार्मिकता के बारे में शब्द को लागू करने में ठोकर शिक्षक बनने के बारे में जेम्स चेतावनी के संदर्भ में बेहतर फिट बैठता है और उस समय की ज्ञात समस्याओं को फिट करता है। यह आध्यात्मिक रूप से परिपक्व व्यक्ति की प्रकृति को भी बेहतर ढंग से फिट करता है, जिन्होंने अपनी इंद्रियों को अच्छे और बुरे को पहचानने के लिए प्रयोग किया है और अब सिद्धांत की हर हवा से आगे और पीछे नहीं फेंक रहे हैं। जेम्स अध्याय तीन पद्य दो को संदर्भ द्वारा वारंट नहीं किया जाता है और विशेष रूप से तब नहीं जब ऐसा करने से शास्त्र के विपरीत अर्थ होता है जो कहता है कि यीशु उसकी मृत्यु और पुनरुत्थान द्वारा हमें वास्तव में पाप से मुक्त कर दिया है। ऐसा अर्थ पहला यूहन्ना अध्याय दो पद्य दस के विपरीत भी है। जो अपने भाई से प्रेम रखता है वो ज्योति में रहता है और उसमें ठोकर खाने का कोई कारण नहीं रहता।
पहला यूहन्ना अध्याय दो पद्य दस।
पहला यूहन्ना अध्याय दो पद्य दस स्कैनलॉन शब्द का उपयोग करता है और इसे त्रुटि के कारण या पाप के कारण के संदर्भ में अधिक सही ढंग से समझा जाता है। इस मामले में जॉन कह रहा है कि जो लोग प्यार करते हैं उनमें ऐसा कुछ नहीं है जो उन्हें ठोकर, पाप का कारण बनता है। जेम्स अध्याय तीन पद्य आठ। जेम्स अध्याय तीन पद्य आठ को कुछ लोग ये कहते हुए समझते हैं कि हम जो कहते हैं उसमें हम पाप करने से बचने में असमर्थ हैं। जीभ को कोई मनुष्य वश में नहीं कर सकता। यह एक बेचैन करने वाली बुराई है जो घातक जहर से भरी हुई है। जीभ से हम अपने प्रभु और पिता की स्तुति करते हैं और इसके द्वारा हम मनुष्यों को शाप देते हैं जो परमेश्वर की समानता में बनाए गए हैं। एक ही मुंह से स्तुति और शाप निकलते हैं। मेरे भाइयों, ऐसा नहीं होना चाहिए। क्या ताज़ा पानी और खारा पानी दोनों एक ही झरने से बह सकते हैं? हे मेरे भाइयों, क्या अंजीर के पेड़ में जैतून या अंगूर की लता में अंजीर लग सकते हैं? न ही खारा झरना ताज़ा पानी पैदा कर सकता है।
जेम्स अध्याय तीन पद्य आठ से बारह।
जेम्स कहते हैं कि कोई भी व्यक्ति जीभ को वश में नहीं कर सकता और एक ही जीभ से प्रशंसा और शाप आते हैं। उनका कहना है कि ऐसा नहीं होना चाहिए। वो ये भी कहते हैं कि यदि हम अपनी जीभ पर नियंत्रण नहीं रखते तो हम स्वयं को धोखा देते हैं और हमारा धर्म बेकार है। तो जेम्स अध्याय एक पद्य छब्बीस। मनुष्य की शक्ति का उपयोग करके जीभ को वश में करना असंभव है, लेकिन विश्वास के माध्यम से भगवान की शक्ति का उपयोग करके सभी चीजें संभव हैं और कुछ भी असंभव नहीं है जिसमें जीभ को वश में करना भी शामिल। यदि हम भगवान से पूछते हैं कि हम जीभ को वश में करने के लिए अपनी शक्ति और क्षमता का उपयोग क्यों नहीं कर पा रहे हैं और इस पर कैसे काबू पा सकते हैं, तो हमें वो शक्ति और साधन मिलते हैं जो उसने हमें जीभ को वश क्योंकि कोई भी अच्छा पेड़ बुरा फल नहीं देता है, और न ही फिर से एक बुरा पेड़ अच्छा फल देता है, क्योंकि प्रत्येक पेड़ अपने स्वयं के फल से जाना जाता है। अंजीर के लिए कांटेदार झाड़ियों से इकट्ठा नहीं किया जाता है, न ही अंगूर को एक ब्रह्मल झाड़ी से उठाया जाता है। अच्छा व्यक्ति अपने दिल के अच्छे खजाने से अच्छा पैदा करता है, और बुरा व्यक्ति अपने बुरे खजाने से बुराई पैदा करता है, क्योंकि दिल की बहुतायत से उसका मुँह बोलता है। लूका अध्याय छह पद्य तैंतालीस से पैंतालीस। जीभ हृदय की प्रचुरता के अनुसार बोलेगी। हम जीभ पर अपनी इच्छा थोपने की कोशिश करके जीभ को वश में नहीं करते हैं, बल्कि भगवान की शक्ति का उपयोग करके अपने दिल को भगवान के वचन की प्रचुरता से भरते हैं और उस सामग्री को उखाड़ते और बाहर निकालते हैं जो हमें भ्रष्ट फल पैदा कर। या तो पेड़ को अच्छा और उसके फल को अच्छा बनाओ, या पेड़ को बुरा और उसके फल को बुरा बनाओ, क्योंकि पेड़ अपने फल से पहचाना जाता है। मत्ती अध्याय बारह पद्य तैंतीस। जेम्स दोहरी मानसिकता या दोहरे दिल वाली स्थिति का वर्णन कर रहा है। एक ही मुँह से प्रशंसा और शाप, आशीर्वाद और शाप, ताज़ा पानी और नमक निकलता है। ये कुछ फल हृदय में एक अच्छे वृक्ष द्वारा उत्पन्न होने और कुछ फल हृदय में एक भ्रष्ट वृक्ष द्वारा उत्पन्न होने का परिणाम है। जब हम भ्रष्ट वृक्ष को जड़ से उखाड़कर समुद्र में फेंकने की आज्ञा देते हैं और अपने हृदयों को परमेश्वर के वचन के अविनाशी बीज से भर देते हैं, तब हम अपने हृदय में परमेश्वर के वचन की प्रचुरता से बोलेंगे। एक वृक्ष, एक फल, एक वाणी हमारी जबान से। प्रथम तीमुथियुस अध्याय एक पद्य पंद्रह। तो यहाँ एक कथन है जिस पर आप भरोसा कर सकते हैं, जो पूरी तरह से स्वीकार किए जाने योग्य है। मसीह यीशु पापियों को बचाने के लिए दुनिया में आए, जिनमें से मैं भी हूँ प्रोटोस। प्रथम तीमुथियुस अध्याय एक पद्य पंद्रह। पौलुस ने जो लिखा उसे सही ढंग से समझने के लिए आवश्यक है कि हम सही ढंग से समझें कि उसने यीशु को पापियों को बचाते हुए कैसे देखा। पॉल ने सिखाया कि यीशु के माध्यम से पापियों को पाप से मुक्त किया गया और धर्मी बनाया गया। उन्हें नए जीवन के साथ नए प्राणी बनाया गया। जब पॉल कहता है कि वो प्रोटोस है, तो वो कह रहा है कि वो यीशु द्वारा बचाए गए लोगों में से प्रोटोस है, पापियों में से प्रोटोस नहीं। ये तब और भी स्पष्ट हो जाता है जब हम समझते हैं कि प्रोटोस शब्द से उनका क्या मतलब है। प्रोटोस का अर्थ है सबसे पहले या सबसे महत्वपूर्ण। सबसे अग्रणी का अर्थ है सबसे अधिक दिखाई देने वाला या सबसे अधिक स्पष्ट। पॉल का उद्धार उसे एक नए जीवन के साथ एक नया प्राणी बनाया जाना था और कई मायनों में अभी भी सबसे विशिष्ट रूपांतरण है। इस समझ की पुष्टि निम्नलिखित श्लोक में की गई है। लेकिन ठीक यही कारण है कि मुझे दया प्राप्त हुई ताकि मुझमें प्रोटोस, सबसे विशिष्ट मसीह यीशु ये प्रदर्शित कर सके कि वो कितना धैर्यवान है, उन लोगों के लिए एक उदाहरण के रूप में जो बाद में उस पर भरोसा करेंगे और इस तरह अनंत जीवन प्राप्त करेंगे। प्रथम तीमुथियुस अध्याय एक पद्य सोलह। पॉल प्रभु यीशु मसीह द्वारा बचाए गए व्यक्ति का एक विशिष्ट उदाहरण था और अब भी है, जो अपने पुराने जीवन के लिए मर गया और एक नए प्राणी के रूप में मसीह के लिए एक नया जीवन जिया।
यहूदिया में सभाओं को यह भी नहीं पता था कि मैं कैसा दिखता हूँ, वे केवल रिपोर्ट सुन रहे थे। जो अब हमें सताता था वो उस विश्वास की खुशखबरी का प्रचार करता है जिसे वो पहले नष्ट करने के लिए बाहर था, और उन्होंने मेरे लिए भगवान की प्रशंसा की। गलातियों अध्याय एक पद्य तेईस। फिलिप्पियों अध्याय तीन पद्य आठ, दस से बारह। उसकी खातिर मैंने सभी चीजों का नुकसान झेला है और उन्हें बकवास के रूप में गिना है कि मैं उसे और उसके पुनरुत्थान की शक्ति को जान सकता हूँ और अपने कष्टों को साझा कर सकता हूँ। उसकी मृत्यु में उसके जैसा बनना कि किसी भी तरह से संभव हो सकता है कि मैं मृतकों से पुनरुत्थान प्राप्त कर सकूँ। ऐसा नहीं है कि मैंने पहले ही इसे प्राप्त कर लिया है या पहले से ही परफेक्ट हूँ। परफेक्ट अनुवादित ग्रीक पाठ उस तरह से परफेक्ट होने के बारे में बात नहीं करता है जिस तरह से हम आज परफेक्ट होने के बारे में सोचते हैं। पॉल ने जो अभी तक प्राप्त नहीं किया था उसका वर्णन करने के लिए श्लोक 12 में एक ग्रीक शब्द का उपयोग करता है जिसका अनुवाद परफेक्ट है तेटेलमाई और श्लोक 15 में एक अलग अनुवादित अनुवादित तेलो। इसलिए आइए जितने लोग परफेक्ट हों उनका भी यही विचार हो। फिलिप्पियों अध्याय तीन पद्य पंद्रह। श्लोक पंद्रह में पॉल एक समूह को संबोधित कर रहा है जिसके बारे में उसका कहना है कि उसने तेलोई प्राप्त कर लिया है। अंग्रेजी दोनों शब्दों को परफेक्ट के रूप में अनुवाद करके हमें यहाँ विफल करती है। तेलोई आध्यात्मिक रूप से परिपक्व पूर्ण आयु का वर्णन करता है। यह वही शब्द है जिसका उपयोग इब्रानी अध्याय पाँच पद्य चौदह में किया गया है और इसका अनुवाद पूर्ण आयु के आध्यात्मिक रूप से परिपक्व के रूप में किया गया है। फिलिप्पियों में पॉल उन लोगों को संबोधित कर रहे हैं जिन्होंने आध्यात्मिक परिपक्वता प्राप्त कर ली है। वे अब बच्चे नहीं थे जिन्हें दूध की आवश्यकता थी। तेटेलमाई का उपयोग समाप्ति का वर्णन करने के लिए किया जाता है। पॉल कह रहा है कि वो अभी तक समाप्ति, अस्तित्व के अंतिम चरण तक नहीं पहुँचा है। रोमियो अध्याय तीन पद्य दस। जैसा लिखा है, कोई भी धर्मी नहीं, एक भी नहीं। रोमियो अध्याय तीन पद्य दस। पॉल निश्चित रूप से ये कहता है, लेकिन हमें इसे सही ढंग से समझने के लिए इसे संदर्भ में देखना होगा कि वो क्या कह रहा है। रोमियो को लिखे पत्र में पॉल ने बताया कि भगवान ने उसे क्या करने के लिए बुलाया था, भगवान के प्रति विश्वास आधारित आज्ञाकारिता को बढ़ावा देना। वो इसे रोमियो अध्याय एक पद्य पांच में बताता है। रोमियो के अंत में उन्होंने फिर से कहा कि पत्र में उनका प्रयास विश्वास आधारित आज्ञाकारिता को बढ़ावा देना है और ऐसा करने के लिए भगवान ने यीशु के माध्यम से जो किया है उसकी अच्छी खबर उन्हें बताई गई है। परमेश्वर ने यीशु के माध्यम से जो किया है उसका ये शुभ समाचार पौलुस ने जो लिखा है उसका केंद्र बिंदु है। वो अध्याय एक पद्य सोलह और सत्रह में इसका कारण बताते हैं। खुशखबरी उन सभी लोगों के लिए मुक्ति, पाप से मुक्ति लाने का भगवान का शक्तिशाली साधन है जो भरोसा करते हैं, विशेष रूप से यहूदी के लिए, लेकिन समान रूप से अन्य जातियों के लिए। क्योंकि सुसमाचार में यह बताया गया है कि कैसे परमेश्वर अपनी दृष्टि में लोगों को धर्मी बनाता है, लोगों को सच्ची धार्मिकता में बनाए गए नए प्राणी बनाता है।
सच्ची धार्मिकता के मानक के विरुद्ध व्यक्ति के परमेश्वर के माप के अनुसार, और आरंभ से अंत तक यह विश्वास विश्वास आधारित आज्ञाकारिता के माध्यम से होता है। रोमियो अध्याय एक पद्य सोलह और सत्रह। अध्याय एक पद्य सोलह में सत्रह से पॉल ये बताता है कि क्यों खुशखबरी लोगों को पाप से मुक्त करने और उन्हें धर्मी बनाने का भगवान का साधन है। अपना पक्ष रखने के लिए पॉल निम्नलिखित प्रस्तुत करता है। सभी लोग पाप के बंधन में हैं। सभी लोग अधर्मी हैं।
कानून लोगों को पाप से मुक्त करने या उन्हें धर्मी बनाने का भगवान का साधन नहीं है।
धार्मिकता आज्ञाकारिता पर भरोसा करने से आती है, न कि कानूनी नियम पालन से। अध्याय एक पद्य अठारह से अध्याय तीन पद्य बीस तक वो आरोप लगाता है कि सभी लोग, यहूदी और अन्य जाति, पाप से नियंत्रित हैं और अधर्मी हैं और उन्हें पाप से मुक्त होने और धर्मी बनाने के लिए साधनों की आवश्यकता है। इस मामले को बनाने की प्रक्रिया में वो भजन अध्याय चौदह पद्य एक से तीन और अध्याय तिरपन पद्य एक से तीन का संकेत देता है और यही वो लिखता है कि कोई भी धर्मी नहीं है, एक भी नहीं। पॉल उन लोगों के लिए मनुष्य की वर्तमान स्थिति की बुरी खबर की घोषणा कर रहा है जिन्हें इसे सुनने की जरूरत है। वो ये खुशखबरी भी सुना रहा है कि भगवान ने मनुष्य की वर्तमान स्थिति से बचने का एक रास्ता प्रदान किया है। रोमियो अध्याय सात। रोमियो अध्याय सात में पॉल ये कहता हुआ प्रतीत होता है कि वो पाप से रुकने में असमर्थ था। वो नहीं है, लेकिन फिर से हमें इसे उस संदर्भ में देखना होगा जिसमें ये लिखा गया था। रोमियो अध्याय तीन पद्य बीस में पॉल कहता है, भगवान की दृष्टि में, भगवान जो धार्मिकता को मापता है उसके अनुसार, कानून की आज्ञाओं के कानूनी पालन के आधार पर किसी भी जीवित व्यक्ति को धर्मी नहीं माना जाएगा, क्योंकि कानून के माध्यम से पाप का ज्ञान होता है। इस बिंदु को बनाने के बाद पॉल को इसे समझाना होगा। यह वही है जो वो रोमन अध्याय सात में कर रहा है। पद पद्य सात में वो अपनी बात दोहराता है कि व्यवस्था का कार्य ये बताना है कि पाप क्या है। पद्य चौदह से तेईस में वो अपनी व्यक्तिगत गवाही देता है कि कैसे कानून ने अपने जीवन में अपने अस्तित्व के भीतर काम कर रहे पाप को उजागर करने के लिए काम किया और कैसे कानून पाप से मुक्त होने और धर्मी बनाने के साधन प्रदान नहीं करता है। यह वर्तमान स्थिति को प्रकट करता है, लेकिन इससे बचने के साधन प्रदान नहीं करता है। लेकिन पद्य चौदह से तेईस में अपना पक्ष रखते हुए पॉल वर्तमान काल की क्रियाओं का उपयोग करता है। इससे ऐसा प्रतीत होता है कि वो कह रहा था कि वो पाप से रुकने में असमर्थ है। पद्य चौदह से तेईस में पॉल द्वारा वर्तमान काल की क्रियाओं के उपयोग से हमें क्या लेना देना है? यदि हम उसकी वर्तमान स्थिति को संदर्भित करने के लिए वर्तमान काल के उसके उपयोग को समझें तो क्या होगा? यह अभी भी प्रदर्शित करेगा कि कैसे कानून ने उसके जीवन में पाप को उजागर करने के लिए काम किया, जो उसके अस्तित्व के भीतर काम कर रहा था। लेकिन यह उस खुशखबरी के खिलाफ भी एक मामला बना देगा जो पौलुस उस साधन के रूप में घोषित कर रहा था जिसका उपयोग परमेश्वर लोगों को पाप से मुक्त करने और उन्हें धर्मी, यदि पौलुस उसे पाप से मुक्त करने और उसे धर्मी बनाने के लिए यीशु मसीह की विश्वासयोग्यता और कार्य पर भरोसा करना अभी भी उसके भीतर पाप के प्रभुत्व के अधीन था, तो उसके पास खुशखबरी के संबंध में कोई मामला नहीं था।
ऐसी समझ पौलुस द्वारा रोमियो अध्याय पाँच, छह और आठ और शेष नए नियम में लिखी गई बातों के भी विपरीत होगी। कुछ लोगों ने रोमियो अध्याय सात को पॉल द्वारा लिखी गई बाकी बातों के साथ सामंजस्य स्थापित करने का एक साधन सुझाया है। ये सुझाव देते हुए कि रोमियो अध्याय सात पाप के संबंध में पॉल की वास्तविक स्थिति का वर्णन करता है और उसने जो लिखा है उसका बाकी हिस्सा उसकी स्थितीय स्थिति का वर्णन करता है। उन्होंने जो लिखा, उसका समाधान करने का प्रयास सराहनीय है, लेकिन स्थितीय रूप से पाप से मुक्त है। लेकिन वास्तव में पाप के तहत बेचा गया वास्तव में स्वतंत्र नहीं है और पूरी तरह से सामंजस्य स्थापित करने में विफल रहता है। तो फिर पॉल ने पद्य 14 से 23 तक वर्तमान काल की क्रियाओं का उपयोग क्यों किया? वर्तमान काल की क्रियाओं का उपयोग आमतौर पर किसी के वर्तमान कार्यों या स्थिति का वर्णन करने के लिए किया जाता है, लेकिन हमेशा नहीं। एक सामान्य अपवाद कानूनी गवाही में वर्तमान काल का उपयोग है। कानूनी मामलों में वर्तमान काल का उपयोग न्यायाधीश या जूरी को मनाने के अधिक प्रभावी तरीके के रूप में उन्नत है। जूरी अनुनय का ये साधन रोम में सिसरो द्वारा स्थापित किया गया था और आज भी कानून स्कूलों में पढ़ाया जाता है। सिसरो एक प्रसिद्ध रोमन वकील और वक्ता थे जो एक शून्य छह बीसी से तैंतालीस ईसा पूर्व तक रोम में रहे और इक्यावन से पचास ईसा पूर्व तक टार्सस, पॉल का गृहनगर के गवर्नर थे। उन्होंने अनुनय के छह सिद्धांतों की स्थापना की, जिनमें से चौथा है। दर्शकों को कहानी में शामिल करें। कहानी को वर्तमान काल में बताएँ जैसे कि जूरी अतीत में घटित किसी घटना का विवरण सुनने के बजाय अपने सामने घट रही घटनाओं को देख रही थी। पॉल रोम की मंडली को यह समझाने का प्रयास कर रहा था कि धार्मिकता कानून से नहीं आती। वर्तमान काल में कानून और पाप की अपनी व्यक्तिगत गवाही देना मंडली को विश्वास के लिए मनाने के उनके प्रयास के अनुरूप है। पॉल ये प्रदर्शित करने के लिए अपने और हमारे समय की अनुनय की सर्वोत्तम प्रथाओं का उपयोग कर रहा था कि धार्मिकता कानून के द्वारा नहीं आती है। रोमियो अध्याय सात के पॉल के निष्कर्ष में अतिरिक्त साक्ष्य जोड़े गए हैं, जो रोमियो अध्याय सात और सिसरो में पॉल के लेखन को जोड़ते हैं। अपने निष्कर्ष में उन्होंने सिसरो के एक प्रसिद्ध उद्धरण की ओर संकेत किया। मैं कैसा अभागा आदमी हूँ। रोमियो अध्याय सात पद्य चौबीस। हे अभागे आदमी, तू केवल इसलिए अभागा नहीं है कि तू क्या है, बल्कि इसलिए भी कि तू नहीं जानता कि तू कितना अभागा है। सिसेरो। अन्य धर्म ग्रंथ। पाप से दूर रहने के लिए आदेश और निर्देश। हमारे अस्तित्व से उसे दूर करो जो हमें पाप करने का कारण बनता है। इसका परिणाम पाप से विरत होना है। यदि तेरी दाहिनी आँख तुझे पाप कराती है तो उसे निकालकर फेंक दे, क्योंकि यह इससे भला है कि तू अपने अंगों में से एक को खो दे, इससे कि तेरा सारा शरीर नरक में डाल दिया जाए। और यदि तेरा दाहिना हाथ तुझसे पाप कराए तो उसे काटकर फेंक दे, क्योंकि तुम्हारा सारा शरीर नरक में जाने से अच्छा है कि तुम अपने एक अंग को खो दो। मैथ्यू अध्याय पांच पद्य उनतीस और तीस।
यदि तेरा हाथ या पाँव तुझे पाप कराता है तो उसे काटकर फेंक दे। अपंग या लंगड़ा होकर जीवन में प्रवेश करना तुम्हारे लिए इससे भला है कि दो हाथ या दो पाँव रहते हुए अनंत आग में डाला जाए। और यदि तेरी आँख तुझसे पाप करवाए तो उसे निकालकर फेंक दे। तेरे लिए एक आँख के साथ जीवन में प्रवेश करना इससे भला है कि दो आँखों के साथ तू नरक की आग में डाला जाए। मैथ्यू अध्याय 18 पद्य 8 और 9। यदि तेरा हाथ तुझसे पाप करवाए तो उसे काट डाल। तुम्हारे लिए ये बेहतर है कि तुम अपंग होकर जीवन में प्रवेश करो बजाय इसके कि दो हाथों के साथ नरक में कभी न बुझने वाली आग में जाओ। और यदि तेरा पैर तुझे पाप कराता है तो उसे काट डाल। तुम्हारे लिए लंगड़ा होकर जीवन में प्रवेश करना इससे भला है कि दो पांवों के साथ नरक में डाला जाए। और यदि तेरी आँख तुझसे पाप करवाए तो उसे निकाल डाल। तुम्हारे लिए एक आँख के साथ परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना इससे भला है कि दो आँखों के साथ तुम नरक में फेंके जाओ। मरकुस अध्याय नौ पद्य तैतालीस से सैंतालीस। जाओ और फिर पाप मत करो। वहाँ एक आदमी था जो अड़तीस साल से अशक्त, नपुंसक था। जब यीशु ने उसे वहाँ पड़ा देखा और जान लिया कि वो बहुत दिन से वहाँ पड़ा है तो उससे कहा, क्या तू चंगा होना चाहता है? बीमार आदमी ने उसे उत्तर दिया, महोदय, मेरे पास कोई नहीं है जो मुझे कुंड में डाल दे, जब पानी बढ़ जाए, और जब मैं जा रहा हूँ तो मुझसे पहले एक और व्यक्ति नीचे उतर जाए। यीशु ने उससे कहा, उठ, अपना बिछौना उठा और चल। और वो मनुष्य तुरंत चंगा हो गया। बाद में यीशु ने उसे मंदिर में पाया और उससे कहा, देख तू अच्छा है, फिर पाप न करना, ऐसा न हो कि तेरे साथ कुछ बुरा हो। यूहन्ना अध्याय पाँच पद्य पाँच से नौ और चौदह। शास्त्री और फरीसी एक स्त्री को लाए जो व्यभिचार में पकड़ी गई थी, और यीशु ने कहा, जाओ और अब से पाप न करना। यूहन्ना अध्याय आठ पद्य तीन और ग्यारह। नपुंसक मनुष्य और व्यभिचारी सभी पापियों के प्रकार हैं, आध्यात्मिक रूप से नपुंसक और व्यभिचारी। होश में आओ, धर्मपूर्वक जियो और पाप करना बंद करो। प्रथम कुरिन्थियों अध्याय पंद्रह पद्य चौंतीस। अपने सही दिमाग में आओ और फिर पाप मत करो, क्योंकि कुछ लोगों को परमेश्वर का कोई ज्ञान नहीं है। मैं इसे आपकी शर्म से कहता हूँ। प्रथम कुरिन्थियों अध्याय पंद्रह पद्य चौंतीस आर एस वी। धर्मी जीवन जियो और पाप करना बंद करो। प्रथम कुरिन्थियों अध्याय पंद्रह पद्य चौंतीस। Weymouth New Testament. अब वो परमेश्वर हर जगह सभी लोगों को पश्चाताप करने, पाप बंद करने की आज्ञा देता है। प्रेरितों अध्याय सत्रह पद्य तीस। पाप को तुम्हारे नश्वर शरीरों में शासन न करने दो, ताकि वो तुम्हें अपनी इच्छाओं के अधीन कर दे, और अपने आप में से किसी को भी दुष्टता का साधन बनकर पाप के लिए अर्पित न करो। इसके विपरीत अपने आप को भगवान को अर्पित करो। रोमियो अध्याय छह पद्य बारह और तेरह।
क्योंकि परमेश्वर का अनुग्रह जो छुटकारा दिलाता है, सब मनुष्यों पर प्रकट हुआ है। ये हमें भगवानहीनता और सांसारिक सुखों का त्याग करना और इस युग में आत्मनियंत्रित, ईमानदार और भगवानीय जीवन जीना सिखाता है। तीतुस अध्याय दो पद्य ग्यारह और बारह। जो कोई प्रभु का नाम ले वो अधर्म से दूर रहे। दूसरा तीमुथियुस अध्याय दो पद्य उन्नीस। परमेश्वर की ये आज्ञाएँ बोझिल करना कठिन नहीं है। पहला यूहन्ना अध्याय पांच पद्य थ्री। उन्हें अपनी क्षमता या शक्ति में करने का प्रयास करना असंभव है, लेकिन सभी चीजें संभव हैं यदि हम उन्हें भगवान द्वारा हमें उपलब्ध कराई गई शक्ति का उपयोग करके करते हैं। मनुष्य के साथ यह असंभव है, परंतु भगवान के साथ नहीं, क्योंकि परमेश्वर के साथ सब कुछ संभव है। मरकुस अध्याय दस पद्य सत्ताईस। जो विश्वास करता है उसके लिए सभी चीजें संभव हैं। मरकुस अध्याय नौ पद्य तेईस। यदि तुम में राई के दाने के समान विश्वास है तो तुम इस पर्वत से कहोगे, यहां से वहां चले जाओ, और वो चला जाएगा, और तुम्हारे लिए कुछ भी असंभव नहीं होगा। मत्ती अध्याय सत्रह पद्य बीस। यदि हम उस शक्ति का उपयोग करते हैं जो भगवान ने हमें दी है, उसका वचन हमारे दिलों में बोया गया है, तो ये हमारे अंदर इच्छा शक्ति और वही करने के लिए काम करेगा जो वो हमें करने की आज्ञा देता है, और यह हमारी कल्पना से भी। भगवान आप में कार्य कर रहा है, आपको वो करने की इच्छा और शक्ति दे रहा है जो उसे प्रसन्न करता है। फिलिप्पियों अध्याय दो पद्य तेरह, न्यू लिविंग ट्रांसलेशन। भगवान हमारे भीतर काम कर रही अपनी शक्तिशाली शक्ति के माध्यम से जितना हम पूछ सकते हैं या सोच सकते हैं उससे कहीं अधिक पूरा करने में सक्षम है।
इफिसियों अध्याय तीन पद्य बीस। पाप से निवृत्ति के विषय में कथन।
हमें पाप से दूर रहने के लिए परमेश्वर की आज्ञाओं के अलावा बाइबल में उन लोगों के बारे में भी कुछ कथन हैं जो पाप से दूर हो जाते हैं और जो पाप से दूर रहने में असमर्थ हैं। इसलिए क्योंकि मसीह ने शरीर में दुख उठाया, तुम भी उसी प्रकार की सोच अपनाओ, क्योंकि जिस किसी ने शरीर में दुख उठाया है उसने पाप करना बंद कर दिया है, ताकि अब शेष समय शरीर में मानवीय अभिलाषाओं के लिए नहीं, बल्कि शरीर के लिए जी सके। परमेश्वर की इच्छा।
पहला पतरस अध्याय चार पद्य एक और दो।
जो लोग भ्रष्ट इच्छाओं का पालन करते हैं, अभिमानी और स्वार्थी, जो पाप से नहीं रुक सकते, उनके लिए घोर अंधकार आरक्षित रखा गया है। दूसरा पतरस अध्याय दो पद्य दस, चौदह और सत्रह। क्या हम सचमुच सोचते हैं कि पतरस शुद्ध अंतःकरण के साथ ये छंद लिख सकता था यदि उसने पाप करना बंद नहीं किया होता? पाप के संबंध में हमारे स्वभाव में बदलाव के बारे में कथन। इससे पहले कि हम अपने अस्तित्व से उसे हटा दें जो हमें पाप करने का कारण बनता है, हम पापी हैं। वे जो पाप करते हैं और उनके अस्तित्व में वो है जो उन्हें पाप करने का कारण बनता है। जब हम उस चीज को हटा देते हैं जो हमें पाप करने के लिए प्रेरित करती है तो हम पापी होना बंद कर देते हैं। हम पापी थे, परंतु जिस चीज के कारण हम पाप करते थे उसे दूर करने के बाद हम पापी नहीं रहे।
जो लोग कबूल करते हैं, उन्हें माफ कर दिया जाता है और पाप से शुद्ध कर दिया जाता है, उन्हें धर्मी बना दिया जाता है। हम बाइबल में ऐसे कथन देखते हैं जो इसके अनुरूप हैं। कथन कहते हैं कि हम पापी थे, पाप के गुलाम थे, लेकिन अब धर्मी बन गए हैं और पाप से मुक्त हो गए हैं। परमेश्वर हमारे प्रति अपना प्रेम इस प्रकार दर्शाता है कि जब हम पापी ही थे, मसीह हमारे लिए मर गया। चूँकि अब हम उसके खून से न्यायसंगत हो गए हैं, हम उसके द्वारा परमेश्वर के क्रोध से और भी अधिक बचेंगे। क्योंकि जब हम बैरी थे तो उसके पुत्र की मृत्यु के द्वारा हमारा मेल परमेश्वर के साथ हुआ, तो अब जब हमारा मेल हो गया है तो उसके जीवन के द्वारा हम क्यों न उद्धार पाएँगे। रोमियो अध्याय पांच पद्य आठ से दस। हम जो पाप के लिए मर गए अब भी उसमें कैसे जीवित रह सकते हैं? रोमियो अध्याय छह पद्य दो। हमारा पुराना मनुष्यत्व उसके साथ क्रूस पर चढ़ाया गया ताकि पाप का शरीर नष्ट हो जाए, ताकि हम फिर पाप के गुलाम न रहें। क्योंकि जो मर गया वह पाप से मुक्त हो गया। रोमियो अध्याय छह पद्य छह और सात। तुम जो पहले पाप के दास थे, हृदय से उस शिक्षा के मानक के अनुसार आज्ञाकारी हो गए जिसके लिए तुम्हें सौंपा गया था, और पाप से मुक्त होकर धार्मिकता के दास बन गए हो। रोमियो अध्याय छह पद्य सत्रह और अठारह। जब आप पाप के दास थे तो आप धार्मिकता के संबंध में स्वतंत्र थे, लेकिन अब जब आप पाप से मुक्त हो गए हैं और भगवान के दास बन गए हैं, तो आपको जो फल मिलता है वो पवित्रता और उसके अंत शाश्वत जीवन। रोमियो अध्याय छह पद्य बीस और बाईस। इसलिए जो कुछ तुम में सांसारिक है उसे मार डालो, व्यभिचार, अशुद्धता, जुनून, बुरी इच्छा और लोभ जो मूर्ति पूजा है। इनके कारण परमेश्वर का क्रोध आ रहा है। तुम भी कभी इनमें चले थे जब तुम इनमें रहते थे, परंतु अब तुम्हें उन सबको दूर करना होगा, क्रोध, रोष, द्वेष, निंदा और अपने मुंह से अश्लील बातें। एक दूसरे से झूठ मत बोलो, ये देखते हुए कि तुमने पुराने मनुष्यत्व को उसकी प्रथाओं सहित त्याग दिया है और नए मनुष्यत्व को धारण कर लिया है, जो कि अपने रचयिता की छवि के निकट और अधिक पूर्ण ज्ञान में लगातार नवीनीकृत होता जा रहा है।
कुलुस्सियों अध्याय तीन पद्य पाँच से दस।
परमेश्वर की आज्ञा मानने वाले लोगों के रूप में अपने आप को उन बुरी इच्छाओं से प्रभावित न होने दें जो आप तब करते थे जब आप अज्ञानी थे।
पहला पतरस अध्याय एक पद्य
चौदह। यीशु का बलिदान ताकि हम पाप से दूर रह सकें। यीशु ने हमारे पापों को अपने शरीर पर धारण कर लिया ताकि हम पाप करना छोड़ दें और धार्मिकता के लिए जीवन व्यतीत करें। वो आप ही हमारे पापों को अपनी देह पर लिए हुए पेड़ पर चढ़ गया कि हम पाप करना छोड़कर धर्म के लिए जीवन व्यतीत करें। पहला पतरस अध्याय दो पद्य चौबीस। नेट बाइबल। यीशु का खून पाप की चेतना को दूर करने के लिए, पाप की याद को दूर करने के लिए हमारे विवेक को शुद्ध करता है। मसीह का रक्त, जिसने शाश्वत आत्मा के माध्यम से स्वयं को बिना किसी दोष के भगवान को अर्पित कर दिया, जीवित भगवान की सेवा करने के लिए हमारे विवेक को मृत कार्यों से शुद्ध करता है। इब्रानियों अध्याय नौ पद्य चौदह।
चूँकि व्यवस्था में इन वास्तविकताओं के वास्तविक स्वरूप के बजाय आने वाली अच्छी चीजों की छाया है, इसलिए यह उन समान बलिदानों के द्वारा, जो हर वर्ष लगातार चढ़ाए जाते हैं, निकट आने वालों को कभी भी पूर्ण नहीं बना सकती। अन्यथा, क्या उन्हें चढ़ाया जाना बंद नहीं हो जाता, क्योंकि एक बार शुद्ध हो जाने के बाद उपासकों को पापों का कोई एहसास नहीं होता? लेकिन इन बलिदानों में हर साल पापों की याद दिलाई जाती है, क्योंकि बैलों और बकरों का लोहू पापों को दूर करना अनहोना है। इब्रानियों अध्याय दस पद्य एक से चार। यीशु ने अपने लहू के द्वारा हमें हमारे पापों से मुक्त किया है। प्रकाशित वाक्य अध्याय एक पद्य पांच। मैं तुमसे कहता हूं कि जो कोई पाप करता है वो पाप का दास है। तो यदि पुत्र तुम्हें मुक्त कर दे तो तुम सचमुच मुक्त हो जाओगे। यूहन्ना अध्याय आठ पद्य चौंतीस और छत्तीस। यदि यह पवित्र शास्त्र सही है जैसा कि यह प्रतीत होता है, ल्यूक एक की भविष्यवाणी सच है। धन्य हो इज़राइल के भगवान, क्योंकि उसने अपने लोगों को दौरा किया है और भुनाया है और हमारे लिए मोक्ष का एक सींग उठाया है कि हम हमारे दुश्मनों के हाथ से छुड़ाया जा रहा है। वो हमारे सभी दिनों से पहले पवित्रता और धार्मिकता में बिना किसी डर के उसकी सेवा कर सकता है। ल्यूक अध्याय एक पद्य अड़सठ, उनहत्तर, चौहत्तर और पचहत्तर। पाप से मुक्त होने के बारे में कथन सत्य है। पापों से दूर रहने की यीशु की आज्ञाएँ ईमानदार हैं और भगवान हमें उन्हें पूरा करने की शक्ति देते हैं। परमेश्वर का वचन हमें परमेश्वर की इच्छा पूरी करने की इच्छा और शक्ति उत्पन्न करने के लिए कार्य करता है। फिलिप्पियों अध्याय दो पद्य तेरह। ये हमें जो कुछ हम मांगते हैं या सोचते हैं उससे भी अधिक प्रचुर मात्रा में उत्पन्न करने के लिए कार्य करता है। इफिसियों अध्याय तीन पद्य बीस। यीशु के बलिदान ने अपना लक्ष्य पूरा किया, हमारी अंतरात्मा को शुद्ध करना और पाप की चेतना, स्मरण को दूर करना। निष्कर्ष। यीशु कहते हैं कि सभी चीजें संभव हैं और कुछ भी असंभव नहीं है। यीशु ने हमें उस चीज को दूर करने की आज्ञा दी है जो हमारे अस्तित्व से पाप का कारण बनती है और घोषणा की है कि ऐसा करने में विफलता के परिणाम अनंत आग हैं। क्या ये कल्पना की जा सकती है कि यदि ऐसा करना संभव न होता तो वो हमें ऐसा करने का आदेश देता? यीशु ने नपुंसक आदमी, यूहन्ना अध्याय पांच पद्य चौदह और व्यभिचारिणी, यूहन्ना अध्याय आठ पद्य ग्यारह को आदेश दिया कि जाओ और फिर पाप न करो। सभी मनुष्यों को पश्चाताप करने, पाप से दूर रहने का आदेश दिया गया है। परमेश्वर ने हमें आज्ञा दी है। उसने हमें परिणाम देने की शक्ति दी है। उसने हमें वो प्रक्रिया दी है जिसके माध्यम से अपनी शक्ति का उपयोग करना है। यीशु ने हमारे पापों को अपनी देह पर पेड़ पर ले लिया कि हम पाप करना छोड़ दें। उसने अपना खून बहाया ताकि हमें पाप के प्रति कोई चेतना न रहे। यदि तुम मुझसे प्रेम रखते हो तो मेरी आज्ञाओं का पालन करोगे। यूहन्ना अध्याय चौदह पद्य पंद्रह।
जिसके पास मेरी आज्ञाएँ हैं और वो उन्हें मानता है, वही मुझसे प्रेम रखता है। यदि कोई मुझसे प्रेम रखता है तो वो मेरी बात मानेगा। जो मुझसे प्रेम नहीं रखता, वो मेरी बातें नहीं मानता। यूहन्ना अध्याय चौदह पद्य इक्कीस, तेईस और चौबीस। पतरस ने कहा कि कुछ ऐसे भी थे जो यीशु से प्रेम करते थे और पाप करना छोड़ देते थे। वे अब उन भ्रष्ट इच्छाओं के अनुसार नहीं जिए जो उन्हें पाप करने के लिए प्रेरित करती थी, बल्कि परमेश्वर की इच्छा के अनुसार जीते थे। यह मुख्य पुस्तक सामग्री का अंत है। इसके बाद प्रभु के भय के संबंध में मेरी गवाही के साथ परिशिष्ट ए दिया गया है। परिशिष्ट ए गवाही।
प्रभु के भय के लिए प्रार्थना।
सितंबर उन्नीस सौ तिरासी के अंत में मैंने प्रभु के भय के लिए प्रार्थना की और भगवान ने उत्तर दिया। यहाँ विवरण है। मेरा तलाक हो गया था। मैंने निर्णय लिया कि मुझे अपना जीवन बाइबल के अनुसार जीना है, संभवतः उससे भी अधिक पूर्णता से जितना मैंने कभी देखा था। मैंने एक युवा महिला के साथ डेटिंग शुरू कर दी थी और अपने जीवन में एक ऐसे बिंदु पर पहुँच गया था जहाँ मैं जानबूझकर चाहता था कि वो मुझसे प्यार करे, इसके अलावा और कुछ नहीं। मैंने अपनी नौकरी और वो सब कुछ छोड़ दिया होता जो मेरे पास था और कुछ मायने नहीं रखता। इसी बीच एक सहकर्मी ने मुझे जॉय डॉसन द्वारा प्रभु के भय पर एक टेप उधार दिया। उसने प्रभु के भय के लाभों का वर्णन किया और यह स्पष्ट था कि यह ऐसी चीज थी जिसके लिए मुझे प्रार्थना करने की आवश्यकता थी। तो मैंने किया। विडंबना यह है कि मुझे यह विश्वास करना बहुत आसान लगा कि भगवान किसी भी अन्य प्रार्थना की तुलना में भगवान के डर के लिए प्रार्थना का जवाब देंगे जो मैं पूछ सकता हूँ। मेरी प्रार्थना के एक सप्ताह के भीतर हमारी कंपनी ने सभी कर्मचारियों को टाइगर बेसबॉल खेल के लिए आमंत्रित किया। युवती ने दूसरे लड़के को अपने साथ चलने के लिए आमंत्रित किया। मैं तबाह हो गया था और अगर यह पर्याप्त नहीं था तो मैं सर्दी और गले में खराश से पीड़ित हो गया और अगले कुछ दिनों तक उसे नहीं देखा। मेरे मन में आत्महत्या का विचार आया। अपने दर्द के बीच कहीं ना कहीं मैंने खुद को भगवान से बात करते हुए पाया। अपने विचारों में मैंने उसे मुझसे बात करते हुए सुना। मैंने तुम्हें बीमार नहीं किया। मैंने तुमसे सुरक्षा का हाथ उठाया और शैतान को तुम्हें बीमार करने की अनुमति दी। उसने तुम्हें नष्ट करने के प्रयास में तुम्हें बीमार कर दिया। मैंने तुम्हें उस युवती के साथ अपने रिश्ते को नष्ट करने और फिर खुद को नष्ट करने से बचाया। यदि तुम मेरे नेतृत्व में चलने के बजाय अपने जीवन को अपने तरीके से जीने के लिए एक और कदम उठाते हो तो तुम स्वयं को नष्ट कर दोगे। अपने घुटनों पर बैठकर और रोते हुए मैंने उत्तर दिया, आप मुझसे जो भी करवाना चाहते हैं मैं वो करूँगा। अपने ख्यालों में मैंने फिर से उसे सुना, क्या आप उस युवती के साथ अपना रिश्ता छोड़ देंगे?
वो चीज़ जो मैं सबसे अधिक चाहता था, एकमात्र चीज़ जो मैं वास्तव में चाहता था। मुझे समझ नहीं आया क्योंकि उसने अभी कहा था कि उसने मुझे रिश्ते को नष्ट होने से बचाया था। मैंने इब्राहिम और इसहाक के बारे में सोचा। मैं नहीं समझता। आपने अभी मुझे बताया कि आपने मुझे रिश्ते को नष्ट होने से बचाया। लेकिन मुझे ये भरोसा करने में सक्षम होना होगा कि आप मुझे कभी चोट नहीं पहुंचाएँगे। हाँ, मैं करूँगा। लेखक की टिप्पणी, इस प्रार्थना में ऐसा बहुत कुछ हुआ है जिसके बारे में मैं अभी भी सीख रहा हूँ। इस पुस्तक में सामग्री लिखने के बाद मैं देख सकता हूँ कि भगवान ने मुझे मेरी वर्तमान स्थिति के बारे में बताया, अपना जीवन अपने तरीके से जीना और उसके द्वारा संचालित नहीं होना, मेरा वर्तमान भाग्य एक और कदम और मैं खुद को नष्ट कर दूँगा, और उसके बचने का रास्ता उसके द्वारा जीना। इस रहस्योद्घाटन ने मुझे बिल्कुल वही करने के लिए प्रेरित किया जो मुझे उसकी वाचा में प्रवेश करने के लिए करने की आवश्यकता थी, वो सब कुछ करने की प्रतिज्ञा जो वो मुझसे करवाना चाहता था। प्रतिज्ञा करने के बाद उन्होंने तुरंत परीक्षण किया कि क्या मैं उन पर भरोसा करने और अपनी सभी इच्छाएँ त्यागने को तैयार हूँ। उसके कुछ ही समय बाद उसने मुझे आदेश दिया, जाओ और फिर पाप न करो।